Well, so good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप बहुत अच्छे होंगे, ऐसे ही अच्छे और तंदुरुस्त रहिएगा। और मैं बता दूं, मैं भी बहुत अच्छा हूँ। आ, आज की दिन की शुरुआत एक बहुत अच्छे पॉजिटिव एनर्जी के साथ करेंगे। ओके, एक लंबी सांस लो और कहो यस, लंबी सांस लो और कहो जो भी हुआ अच्छा हुआ और जो भी होगा बहुत अच्छा होगा, आए हम कुछ अच्छा करना है। तो इस बार IDT में 80 पार, उसके नीचे आपको बिल्कुल भी सोचना नहीं है। So are you ready? Yes और नो? ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। और बेटा मैं बता दूं, मेरे क्लास में टाइम पास बहुत कम होता है। मैं सब्जेक्ट ओरिएंटेड ज़्यादा हूँ और मैं इवन प्रैक्टिस भी करता हूँ तो मैं बड़ा सीरियस हूँ प्रैक्टिस करते वक्त। हम जहाँ जहाँ कोशिश है वहाँ no doubt okay humour create करने की कोशिश करेंगे, या वो ऑटोमेटिक हो जाता है, वो क्रिएट भी नहीं करना पड़ता। ओके, पर हाँ, सब्जेक्ट से रिलेटेड आपका इंटरेस्ट मैं कंटिन्यूस बरकरार रखूँगा, ये मेरा आपका वादा है। बस आपका थोड़ा मेरे साथ इन्वॉल्वमेंट होना जरूरी है। और आप जो मुझे ऑनलाइन देखते हो या ओडीपीडी में देखते हो तो ऑब्वियस है कि स्क्रीन के सामने 3 घंटा कंटिन्यूस किसी की बड़बड़ सुनना थोड़ा कभी-कभी बोरिंग हो जाता है, इसलिए अपने आप को ज़्यादा से ज़्यादा इन्वॉल्व रखो। ओके, मैं जो ड्रॉ करता हूँ उसमें आप इन्वॉल्व रहो। सो, ओके, वो ड्रॉ करते वक्त थिंकिंग प्रोसेस में इन्वॉल्व रहो, तो IDT आपका one of the most interesting subject बन के रहेगा। Thank you, thank you so much. तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की। आ, मैं सबसे पहले रिवीजन करवा देता हूँ आपकी और उसके बाद में हमारा डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। आ जाइए दोस्तों, हमने जहाँ तक है आपको याद होगा तो हमने यूटिलाइजेशन, यूटिलाइजेशन ऑफ आईटीसी देखा था। और यूटिलाइजेशन ऑफ आईटीसी में जहाँ तक देखा जाए तो आईजीएसटी का क्रेडिट अगर आपको याद होगा तो जस्ट मिनट मैं साइलेंट पे कर देता हूँ मोबाइल। आईजीएसटी का क्रेडिट आपके पास पड़ा होगा तो सबसे पहले आईजीएसटी में यूज़ करो, बाद में सीजीएसटी और एसजीएसटी में। अब पहले ख़त्म करो आईजीएसटी का बैलेंस। सीजीएसटी और एसजीएसटी में आप किसी भी प्रपोर्शन में यूज़ कर सकते हो। Then CGST का क्रेडिट सीजीएसटी में और आईजीएसटी में, एसजीएसटी और यूटीजीएसटी का क्रेडिट रिस्पेक्टिवली एसजीएसटी और यूटीजीएसटी में और आईजीएसटी में। क्रॉस क्रेडिट ऑफ सीजीएसटी और एसजीएसटी अलाउड नहीं है, ये तो आपने इंटर लेवल पे भी पढ़ा था, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट हमने एक प्रॉब्लम सॉल्व किया था यहाँ पे, और उसके बाद हम आए थे सीजीएसटी एक्ट लेवी पर। ओके, लेवी कॉन्सेप्ट क्या कहते हैं, इंडिया की डेफिनेशन देखी थी। डेफिनेशन ओके, ब्रॉड सेंस में आप कैसे याद रखोगे इंडिया, तो टेरिटरी ऑफ इंडिया, उसके बाद में territorial water, sea bed, subsoil, continental shelf, exclusive economic zone, maritime zone, और एयर स्पेस में about area, territory and territorial water. Exam के हिसाब से प्रायोरिटी सी में रखो, मुझे नहीं लगता इसके ऊपर कोई सवाल पूछेंगे। एग्जाम के हिसाब से प्रायोरिटी सी में रखो। हाँ, एग्जैक्ट ऐसी कोई डेफिनेशन वो पूछने वाले नहीं है, पर हमने बहुत डिटेल में देखी थी डेफिनेशन। जहाँ तक है आ, सही, सब सही चल रहा है ना बेटा, सब सही चल रहा है ना?
प्लीज़ बताइए, क्योंकि मेरे इसमें तो सब सही चल रहा है। तो ऐसे सिचुएशन में जहाँ तक देखा जाए तो टेरिटोरियल वाटर, सी बेड सबसॉइल उसके नीचे का, और एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन और कॉन्टिनेंटल शेल्फ, एयर स्पेस ऊपर का इन्होंने कवर कर लिया है। उसके बाद में यूनियन टेरिटरी की डेफिनेशन हमने देखी थी। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो चार्जिंग सेक्शन जो सिंप्लीफाइड वे में यहाँ पे हमने दिया है। ओके, आपको सिंप्लीफाइड वे में पढ़ना है। हाँ, यहाँ जो बेयर टेक्स्ट है आप थोड़ा उसमें से रीड करना चाहो, बेयर टेक्स्ट कैसे सम के पढ़ना चाहिए वो आपको पढ़ना है तो वो आ, यस आप रीड कर सकते हो। पर सिंप्लीफाइड वे में अगर देखें तो सेक्शन नाइन वन ये कहता है, यहाँ लिख सकते हो सेक्शन नाइन वन ये कहता है कि C C G S T all intrastate supplies of goods और सर्विस पे लगेगा except alcoholic liquor. Liability taxable person पे आएगी, नो डाउट टैक्सेबल पर्सन का डेफिनेशन हम आगे देखेंगे। और नेक्स्ट अगर हम यहाँ बात करें तो वैल्यू वैल्यू सेक्शन 15 के हिसाब से डिसाइड किया जाएगा। नेक्स्ट रेट मैक्सिमम सी जीएसटी के 20 हो गए, अभी 20% तो नहीं है, अभी maximum rate notified by the government 48% है। अगर आपको यहाँ लिखना होगा तो current currently GS CGST max rate, okay max rate CGST max rate fourteen percent है, ओके फोर्टीन परसेंट नोटिफाइड है, ओके फोर्टीन परसेंट यहाँ नोटिफाइड है। उसके बाद में नेक्स्ट यस सेक्शन फाइव यहाँ कोट कर देना, इंटरस्टेट सप्लाई होगा तो या सी जी आई जी एस टी लगेगा, एग्जैक्टली सेम पैरामीटर्स पे लगेगा on all supply of goods except alcoholic liquor. Maximum rate यहाँ पे फोर्टी परसेंट जा रहा है। कुछ गुड्स पे ना सी जी एस टी ना आई जी एस टी लगता है। कौन से गुड्स पे सी जी एस टी और आई जी एस टी नहीं लगता है तो हमने देखा पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, अल्कोहलिक लिकर और बाकी सारे प्रोडक्ट्स पे एक्साइज और जीएसटी के कॉम्बिनेशन में लाइबिलिटी कैसे आएगी, ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में इसके ऊपर सवाल पूछा जा सकता है। उसके बाद में स्पेसिफिकली इंपोर्टेड गुड्स पे आईजीएसटी लगेगा, उन्होंने खुद कह दिया क्योंकि इंपोर्टेड ट्रांजेक्शन इंटरस्टेट माना जाएगा, पर उसका आईजीएसटी जीएसटी लॉ में नहीं लगेगा, उसका आईजीएसटी कस्टम्स लॉ में लगेगा under custom tariff act section three जिसका नाम है एस थ्री सेवन और जीएसटी कंपेंसेशन से एस थ्री नाइन के नाम से लगेगा। ओके, नेक्स्ट अगर हम बात करें तो एक कॉन्सेप्ट की शुरुआत मैंने की थी जिसका डिटेल डिस्कशन जो है हम आईजीएसटी एक्ट में पढ़ेंगे। Section 16 of IGST act, zero rate supply. बहुत से लोग जीरो रेट सप्लाई का मीनिंग लेते हुए कंफ्यूज हो जाते हैं, वो ये सोचते हैं कि जीरो रेट मतलब नील रेट या एग्जम्प्टेड। नहीं भाई, जीरो रेट मतलब नील रेट और एग्जम्प्टेड नहीं। जीरो रेट मतलब ओके इंसेंटिव। बोलो मेरे साथ एक बार फिर से, जीरो रेट मतलब इंसेंटिव। आपको इंसेंटिव दिया जा रहा है अगर आप एक्सपोर्ट करते हो या फिर आप एसईजेड को सप्लाई करते हो, यानी अगर आपने एसईजेड को सप्लाई किया तो ये भी इंटरेस्ट रेट माना जाएगा और ये जीरो रेट में क्लासीफाई किया जाएगा। ओके, और ये एक तरह का इंसेंटिव है in the form of zero. वो गुड्स एक्चुअली जीरो रेट के कैरेक्टर नहीं रखता है, ओके, वो इंसेंटिव मिलता है।
ओके, तो ये था हमने यहाँ पे डिस्कस किया था चैप्टर वन का कॉन्सेप्ट। ओके, लेवी खत्म किया था। उसके बाद में भाई साहब ओके, अगर आपको याद होगा तो हमने यहाँ कुछ डेफिनेशन देखी थी, पर्सन की डेफिनेशन एग्जाम के हिसाब से प्रायोरिटी सी, इस पे कुछ नहीं पूछा जाएगा, लेकिन वैसे भी वो याद रह जाती है क्योंकि इनकम टैक्स की डेफिनेशन देखो, ये डेफिनेशन देखो, मोस्टली सेम है। उसके बाद में टैक्सेबल पर्सन, ये ये डेफिनेशन बड़ी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है। प्रैक्टिकल लाइफ में इस वर्ड का बड़ा इंपॉर्टेंस आ जाता है और बहुत से सेक्शन में टैक्सेबल पर्सन का रेफरेंस है। जैसे सेक्शन नाइन कहता है कि अगर आप टैक्सेबल पर्सन हो तो ही लाइबिलिटी आएगी। नाइन का चार्ट याद रखना। ओके, अब नाइन जो है यहाँ पे मैं दो आपको दो मिनट का टाइम दे रहा हूँ। अगर आपके पास बाजू में रफ पेजेस हो गए या रफ बुक होगी, वो भी कभी कभी रखो, ओके, इन्वॉल्व होने के लिए। आप क्लास में मेरे साथ जितना आप इन्वॉल्व होगे उतना आपको हेल्प होगी। तो अगर आपके पास रफ बुक है या रफ पेजेस है तो वो सिचुएशन में यहाँ पे एक बिना देखे सेक्शन नाइन का चार्ट बनाने की कोशिश करो, बिना देखे रफ में, रफ में ओके स्मॉल पॉइंट पे। जो मुझे ओडी और पीडी में देख रहे हैं वो पॉज करके कोशिश करो, जो मुझे अभी लाइव स्ट्रीमिंग में देख रहे हैं ओके, तो मैं उनको स्पेशली यहाँ पे एक मिनट का टाइम दे रहा हूँ। चलो फटाफट करके देखो रफ में। देखो मैं भी यहाँ ट्राई करता हूँ आपके साथ रफ में। ऐसा रफ में बनना चाहिए आपका चार्ट। किसका बन गया रफ में? बन गया, वेरी गुड। चलो तो आपने ऐसा ओके बनाया होगा रफ में, और जिसमें टैक्सेबल पर्सन का बहुत इंपॉर्टेंस है। ओके, <clears throat> टैक्सेबल पर्सन मतलब क्या? तो जो रजिस्टर्ड है या liable to registered under section 22 या सेक्शन 24। ओके, उसके बाद में नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यस, जीएसटी में बेसिक एग्जम्पशन नहीं है, रजिस्ट्रेशन लिमिट है। ओके, यहाँ डोंट गेट मिसअंडरस्टूड कि हर साल बीस बीस लाख का एग्जम्पशन मिलेगा, ऐसा नहीं है। अगर आपने वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन करवा लिया तो फिर आपको तब से ही जीएसटी देना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन जब तक नहीं लेते हो एज पर लॉ तब तक आपको बेनिफिट है। Once you registered life time GST pay करना पड़ता है जब तक आप रजिस्ट्रेशन कैंसिल नहीं करते हो। ओके, तो ये हमने पूरा डिस्कशन किया था। वेरी गुड भाई साहब, जो मेरे साथ इन्वॉल्व होगा वही आईडीटी में अस्सी मार्क या उसके वो ले पाएगा। जो मेरे साथ इन्वॉल्व नहीं होगा मुझे रिस्पॉन्स नहीं करेगा। आप मेरे को ओडीपीडी में भी देख रहे होगे तो जहाँ तक है मेरे साथ इन्वॉल्व रहो, नहीं तो आपको मेरी बेस्ट विशेष नहीं लगेगी, मेरे साथ इन्वॉल्व होना पड़ेगा। ओके, तो नाउ मेरे एनर्जी के साथ रहोगे तो ही मजा आएगा। उसके बाद में रजिस्टर्ड पर्सन जो जीएसटी में रजिस्टर्ड है सेक्शन 25 की आरईजी जीरो वन की प्रोसेस फॉलो करके रजिस्ट्रेशन लेता है। लेकिन ओके यूआईएन कुछ स्पेशल केस में दिए जाते हैं, जैसे नोटिफाइड ऑफ फॉरेन एम्बेसीज को दिए जाते हैं, यूनाइटेड नेशन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस को रिफंड क्लेम करने के लिए। तो जिनको यूआईएन के कैटेगरी में डाला गया है वो रजिस्टर्ड पर्सन नहीं मानेंगे, माना जाएगा। उसके बाद में सप्लायर की अगर बात करें तो सप्लायर जो गुड्स का सप्लाई कर रहा है उसके एजेंट्स उसमें आ जाते हैं। उसके बाद में अगर हम रिसिपिएंट की बात करें तो रिसिपिएंट, यस बेटा, ओके चलो ये चार्ट रफ में ऐसा लिखो, पूरे वर्ड्स भी मत लिखो, सिर्फ पॉइंट्स को वहां पे मार्क कर दो। ओके, ये चार्ट बिना देखे कोशिश करो, ये चार्ट बिना देखे कोशिश करो। मैं आपको फिर से ओके दो मिनट का टाइम दे रहा हूँ। ओके, और जो ओडीपीडी में देखेंगे मैं बार बार नहीं कहूँगा, पॉज करके ट्राई करो।
ऐसा कुछ ऐसे रफ में ड्रॉ करते बैठो। मुझे फ्लो चाहिए, मुझे वर्ड टू वर्ड नहीं चाहिए, मुझे फ्लो चाहिए। समझिए क्या बात आपको? तो रिसिपिएंट की डेफिनेशन हमने देखा, यस वेरी गुड। उसके बाद में ओके, एक चार्ट जो है, एक चार्ट रफ में बनाओ। ओके, वो सप्लाई का टाइप्स ऑफ सप्लाई, ये टाइप्स ऑफ सप्लाई का रफ में बना के देखो, टाइप ऑफ सप्लाई का रफ में बना के देखो, ये बिल्कुल ऐसा बनाओ, supply, taxable supply, non taxable supply, उसके चार सप्लाई, ऐसा बनाओ कि अपने आप को भी समझ में ना आए। डन, ओके। चलिए, तो ये हमने देखा type of various types of supply, taxable supply, exempt supply. ये एग्जाम सप्लाई में बार बार मैं कह रहा हूँ ख्याल रखना। ओके, तीन टाइप के सप्लाई इसमें इंक्लूड होते हैं पूरे जीएसटी पर्पस के लिए। वैसे तो inherently exempt supply, nil rate supply और नॉन टैक्सेबल सप्लाई में डिफरेंस है। ओके, वहाँ हिंदी में लिखो, यहाँ पे साइड में लिखो। ओके, या वापस डेफिनेशन में लिखो कि वैसे तो तीनों सप्लाई में, वैसे तो तीनों सप्लाई में डिफरेंस है, तीनों सप्लाई में डिफरेंस है, पर जीएसटी पर्पस के लिए ये, ये एग्जाम सप्लाई माने जाएंगे, पर जीएसटी पर्पस के लिए ये एग्जाम सप्लाई माने जाएंगे, जीएसटी पर्पस के लिए ये एग्जाम सप्लाई माने जाएंगे। ठीक है, चलिए ये हमने कंप्लीट किया। अब आते हैं नेक्स्ट डिस्कशन पे। चलिए बेटा, अब आते हैं main section, section 7, meaning and scope of supply. Are you ready? चलिए, जैसा हमने सेक्शन 9(1 देखा था, चार्जिंग सेक्शन। देखो मैं आप छोटे छोटे चार्ट सारे कनेक्ट करने जा रहा हूँ। ओके, और ये छोटे छोटे चार्ट पूरे चैप्टर में कनेक्ट करूंगा, जिसका चार्ट बुक आएगा चैप्टर वाइज चार्ट्स का। फिर वो छोटे ओके चैप्टर के चार्ट्स तीन चार चैप्टर मिला के एक बड़ा चार्ट बनाऊंगा, उसके लिए वॉल चार्ट आएगा आपको। यानी आपका जीएसटी में इतना कॉम्प्रहेंसिव करते जाओगा ना, ओके, और इतना समराइज करते जाओगा कि जीएसटी आपका one of the favourite subject बनना चाहिए। ओके, तो यहाँ पे नाइन वन, नाइन वन में अगर आपको याद होगा, levy collection and person liable to pay tax. Levy में चार्ज, वैल्यू एंड रेट। भाई साहब चार्ज में क्या बोला उन्होंने? चार्ज ने बोला कि भाई इंटरस्टेट हो या इंट्रास्टेट हो, सप्लाई होना चाहिए। क्या होना चाहिए? सप्लाई होना चाहिए। सप्लाई को आपने टच किया कि करंट लगा। सप्लाई किसका होना चाहिए? गुड्स का होना चाहिए या सर्विस का होना चाहिए। फिर सवाल ही आ जाता है what do mean by supply. Okay, सवाल ओके सप्लाई में या what do mean by supply, तो सप्लाई यहाँ पे अब हम देखेंगे सेक्शन 7, यानी सेक्शन 7 का चार्ट अगर आप दो चार्ट कनेक्ट करो तो और एक, एक बड़ा चार्ट बनाने की कोशिश करो तो सेक्शन 7 का चार्ट यहाँ कनेक्ट होने वाला है। यस भाई साहब, अब और एक चार्ट आने वाला है सेक्शन 7, और वो सेक्शन 7 का चार्ट होगा सप्लाई। चलिए ओके, सेक्शन 7 का चार्ट यहाँ पे देखने की कोशिश करते हैं। यहाँ तो सेक्शन 7 पढ़ने की कोशिश करते हैं। डन।
सेक्शन 7 का बेयर टैक्स क्या कहता है, स्टैट्यूटरी प्रोविजन, ठीक है, और उसको बाद में सिंप्लीफाइड वे में समझने की कोशिश करेंगे। सेक्शन 7 सबसेक्शन 1, पहले तो स्ट्रक्चर देखो, स्ट्रक्चर कैसे यहाँ पे बनेगा। सब सेक्शन 7 1, उसके बाद में 1 है, उसके बाद में 2, उसके बाद में 3, ध्यान से देखिएगा, उसके बाद में 3, यहाँ पे यानी सेक्शन 7 में 3 सबसेक्शंस है। उसके बाद में सेक्शन 7 में आपको शेड्यूल 1 मिलेगा, शेड्यूल 1 मिलेगा, नेक्स्ट शेड्यूल 2 मिलेगा, ओके, और आगे देखते हो तो सेक्शन 7 का ही पार्ट शेड्यूल 3 रहेगा। इतना पूरा टैक्स ये चैप्टर में पढ़ना है बॉस, ओके। और ये बेयर टैक्स पढ़ने जाओगे तो 2 पेज है, पर भाई साहब इसका एनालिसिस करना है विथ ऑल क्लैरिफिकेशन तो 2 पेज नहीं होने वाले ये। तो अगर हम बेयर टैक्स पढ़े, मेरे साथ पढ़ो बेयर टैक्स, फिर इसको जो है हम कैसे एनालाइज करते हैं ये भी हम देखेंगे। स्क्रीन पे देखो, ओके, सप्लाई इंक्लूड्स, ओके, अगर आप ये देखते हो तो स्टार्ट ऐसा हुआ है, सप्लाई इंक्लूड्स, ओके, क्या तो उन्होंने सब जब भी जीएसटी लगाने की बारी आएगी और सप्लाई की बारी आएगी तो वो कहते हैं उस हम सप्लाई में क्या क्या इंक्लूड करने वाले हैं, A, A A, B and C, okay. ये 4 क्लॉजेस में अगर आपकी एक्टिविटी आती है तो जीएसटी का करंट लगेगा और वो सप्लाई के डेफिनेशन में कवर किया जाएगा, ओके। तो सबसे पहले स्टार्ट जब वो कहते करते हैं तो वो कहते हैं all form of supply of goods और सर्विस, ओके। आप गुड्स और सर्विस किसी की भी फॉर्म में सप्लाई करो, ओके, वो सप्लाई के डेफिनेशन में इंक्लूड किया जाएगा, such as, such as sale, transfer, barter, exchange, license, rental, lease or disposal made or agreed to be made for consideration in the course or furtherance of business. Okay, ये बेसिक डेफिनेशन है सप्लाई की, ओके। फिर उसके बाद में उसके बाद में कुछ और एडिशन की है। अगर मैं बहुत ही हमारे डे टू डे लैंग्वेज में कहने जाऊँ और आप वड़ा पाव खा रहे हो, वड़ा पाव मेरा फेवरेट है, ओके, छोले भटूरे खा रहे हो, तो वड़ा पाव अगर आप खा रहे हो तो ये मेन वड़ा पाव है, बाकी तो उसके साथ मिर्ची चटनी है कि भाई वड़ा पाव के साथ चटनी भी ले लो सप्लाई में, मिर्ची भी ले लो सप्लाई में, पर मेन ये वड़ा पाव है, ओके। बेसिक अगर आपको किसी ने पूछा सप्लाई आने क्या, तो क्लॉज ये आना चाहिए। तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे क्लॉज ए, उसके बाद में क्लॉज ए ए एक्टिविटी और ट्रांजेक्शन, स्पेशली यहाँ पे जो क्लब एसोसिएशन के ट्रांजेक्शन है क्लॉज ए ए में कवर किए हैं। उसके बाद में B importation of services, okay, specially importation of services के बारे में उन्होंने ओके सप्लाई कब बोला जाएगा उसके बारे में बात की है। और शेड्यूल 1 की activity without consideration, I repeat, schedule 1 की एक्टिविटी विदाउट कंसिडरेशन वो सप्लाई के डेफिनेशन में कवर करने की कोशिश की है, ओके। तो कौन सी ऐसी एक्टिविटी है जो यहाँ पे विदाउट कंसिडरेशन होगी, ओके। तो देखो अगर आप क्लॉज ए, ए, ए और बी ये देखते हो तो इसमें कंसिडरेशन इंपॉर्टेंट है। मतलब अगर जब भी ओके यहाँ पे भी कंसिडरेशन है, यहाँ पे भी कंसिडरेशन है, यहाँ पे भी कंसिडरेशन है, तो इसमें कंसिडरेशन इंपॉर्टेंट है कि अगर आपका सप्लाई फॉर कंसिडरेशन होगा, आई रिपीट, आपका सप्लाई फॉर कंसिडरेशन होगा तो ही जीएसटी आएगा, क्योंकि बिजनेस टैक्स है, आपने कमाया, अब गवर्नमेंट क्या कहती है आपको मिला हमको भी चाहिए, तो बिजनेस टैक्स है, तो बिजनेस टैक्स है, फॉर कंसिडरेशन होगा तो सप्लाई माना जाएगा। लेकिन कुछ ऐसी एक्टिविटी है जो फ्री भी होगी, विदाउट कंसिडरेशन होगी तो भी सप्लाई माना जाएगा।
फिर वन ए देखेंगे schedule. Schedule two classification of supply पर है कि कौन सा supply okay supply of goods माना जाएगा या सप्लाई ऑफ सर्विसेज माना जाएगा। उसके बाद में सेक्शन सेवन टू, तो सेक्शन सेवन टू अगर हम बात करें तो कुछ ऐसी activity not treated as supply, okay, कुछ ऐसी activity not treated as supply जिसे सप्लाई ही नहीं बोला जाएगा। ओके, तो शेड्यूल थ्री की एक्टिविटी आपको इंटर लेवल पे याद होगी, कुछ एक्टिविटी जो non taxable sorry not treated as supply कहा जाता है या नेगेटिव लिस्ट कही जाती है। और सबसेक्शन थ्री, ओके, ये गवर्नमेंट के पास पावर है कि कोई स्पेसिफिक एक्टिविटी को वो सप्लाई ऑफ गुड्स भी कह सकती है और सप्लाई ऑफ सर्विसेज भी कह सकती है। ओके, डन। तो ऐसे सिचुएशन में उसके बाद में अब इन्होंने तीन शेड्यूल के नाम लिए। कौन से तीन शेड्यूल के नाम लिए? तो शेड्यूल वन, ओके, उसके बाद में शेड्यूल टू और शेड्यूल थ्री। तो शेड्यूल वन का नाम लिया कि भाई शेड्यूल वन, ओके, शेड्यूल टू का नाम लिया और शेड्यूल थ्री का नाम लिया। मतलब ये तीनों शेड्यूल सेक्शन सेवन के पार्ट है। तो हमें तीनों शेड्यूल भी डिटेल में देखने हैं। जैसे शेड्यूल वन यहाँ पे चार पैराज है, ओके, उसके बाद में शेड्यूल टू में, शेड्यूल टू में टोटल जो हमें डिटेल में पढ़ना है टोटल सिक्स पैराज पढ़ना है, और शेड्यूल थ्री में ओके हमें एट पैराज पढ़ना है। ओके, और उसके बाद में सेक्शन एट हम इस चैप्टर में देखने की कोशिश करेंगे और वो section eight composite and mix supply. Okay, तो चलिए बेयर टेक्स्ट नो डाउट हम जैसे जैसे वर्ड्स आएंगे हम पढ़ेंगे, इंटरप्रिटेशन भी आपको पढ़ा होगा, पर एक ओके ओवरऑल सेंस में मैंने आपको पढ़ा दिया कि यहाँ हमें दो सेक्शन मेनली पढ़ने इस चैप्टर में, सेक्शन सेवन और सेक्शन एट। यस बेटा, तो चलिए ओके यहाँ पे अब शुरुआत करते हैं हमारे डिस्कशन की। सेक्शन सेवन, ओके आ जाते हैं section seven, what supply means. Section seven one कहता है okay supply includes, okay section seven one कहता है सप्लाई इंक्लूड्स। मतलब सबसे पहले मैं आपको यह बता दूं कि ये डेफिनेशन इंक्लूसिव है and not exhaustive. Supply includes, okay, जो कंसिडरेशन वाले सप्लाई है उसमें क्लॉज ए, क्लॉज ए कहता है all form of supply for consideration, okay in business. जैसे supply includes all form of supply of goods और services, all form of supply of goods और सर्विसेज सच एज, एग्जांपल के तौर पे अगर ले ले कि भाई sale, transfer, barter, exchange, licence, rental, lease या डिस्पोजल। वैसे तो डेफिनेशन क्या कहती है? वैसे तो डेफिनेशन कहती है कि ये तो एग्जाम्पल है, ये तो एग्जाम्पल है भाई साहब, ओके, इसके अलावा भी किसी भी फॉर्म में आप सप्लाई करते हो गुड्स और सर्विसेज का, और बोथ आप लिख सकते हो यहाँ पे, और बोथ गुड्स और सर्विसेज का सप्लाई करते हो या दोनों का सप्लाई करते हो, इंपॉर्टेंट है you that supply is made और अग्रीड टू बी मेड। अब ये अग्रीड टू बी मेड यहाँ इंपॉर्टेंट आ जाता है क्योंकि अगर आपको एडवांस मिलता है, अग्री कर लिया तो वो भी सप्लाई माना जाएगा और उसके भी जीएसटी आएगा। हम आगे बात करेंगे। For consideration no doubt government कहती है ओके हम जीएसटी तभी लगाएंगे जब आपने गुड्स या सर्विस का सप्लाई फॉर कंसिडरेशन किया हो, आई रिपीट फॉर कंसिडरेशन किया हो by a person in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। और नेक्स्ट ओके वो जो आपने सप्लाई किया वो इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस किया है। तो देखो ये अगर आप बेयर टैक्स देखोगे तो बेयर टैक्स में ये कंबाइन एक ही तीन लाइन में कंटिन्यूअस दिया है, मैंने उसको ब्रेक किया है। मतलब मेरा कहना क्या है, मेरा ये कहना है कि अगर आपको जीएसटी लगाना है और ये डिसाइड करना है कि ये सप्लाई है या नहीं है, तो ये चारों कंडीशंस क्यूमुलेटिवली फुलफिल होनी चाहिए। मतलब ओके, गुड्स और सर्विस का सप्लाई होना चाहिए, मेड और अग्रीड टू बी मेड होना चाहिए, उसमें कंसिडरेशन भी होना चाहिए और वो in the course of business भी होना चाहिए, तो वो सप्लाई माना जाएगा। नाउ ये क्लॉज था ओके सेवन वन ए। इस, इसको ये डिस्कशन को थोड़ा हम आगे बढ़ाएंगे, लेकिन मैं चाहता हूं कि एक चार्ट हम बना लेते हैं और वो चार्ट में सेक्शन सेवन का पूरा फ्लो बना लेते हैं और फिर उस फ्लो के बेस पर हम डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। तो चलिए आप एक काम कीजिएगा, अब चार्ट पे आ जाओ और ये चार्ट बनाओ। ओके चलिए, आपको कुछ ये चार्ट जो है इस तरह से लेना है, वेट वेट, हाँ आपको कुछ चार्ट इस तरह से लेना है, ठीक है। ये जो चार्ट आएगा आपका, ये इसके लिए आपके रजिस्टर के दो वर्टिकल पेजेस एक साथ यूज करना है, दो वर्टिकल खड़े खड़े, ओके। या आ, एक काम करो, एक काम करो, वर्टिकल से ज्यादा ध्यान से सुनना, ये चार्ट और अच्छे से आएगा, आप हॉरिजॉन्टल कर लो, यानी आड़ा कर दो पेज को, और ऊपर और नीचे, ऊपर और नीचे ऐसे दो पेज इस चार्ट के लिए यूज करना है, और उसके बाद का भी एक पेज ब्लैंक रखना है। ओके, यानी पहला पेज हॉरिजॉन्टल आड़ा कर देना, हॉरिजॉन्टल, उसके नीचे का एक पेज आएगा और उसके बैक का पेज ब्लैंक रखना है और हमें स्टार्ट करना है। तो अब आपको क्या करना है, आपको ये चार्ट ड्रॉ करते वक्त ओके सबसे पहले टाइटल देना है सप्लाई। पूरा सेक्शन का एक डिजाइन बना लेते हैं, मैपिंग बना लेते हैं और फिर उसको स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे पढ़ते हैं। ओके, आपको मैपिंग कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। आपको पहले सप्लाई ये इसको दो पार्ट में डिवाइड करना है, सेक्शन सेवन वन और सेक्शन सेवन टू, और ये स्टेप बाय स्टेप सब देखेंगे। सेक्शन सेवन वन क्या कहता है, ओके सेवन टू क्या कहता है, पूरा एक फ्लो में हम यहाँ पे आगे डिस्कस करेंगे और जो जो भी पढ़ेंगे हम चार्ट में उसको लाने की कोशिश करेंगे। थोड़ा स्लो चल रहा है लेक्चर, पर चलने दो। ओके, इंपॉर्टेंट है, मुझे मैपिंग करवाना है आपसे। ओके, सेक्शन सेवन वन और सेक्शन सेवन टू दो पार्ट में हम डिवाइड करेंगे। जब सेवन टू आप लिखोगे, चार्ट का सिस्टम देख लो, सेवन टू आप लिखोगे तो ये जो है जितना आपने टाइटल दिया बस उससे थोड़ा सा स्पेस इधर, उतना ही उसको यहाँ पे स्पेस देना, उससे ज्यादा मत देना। मैक्सिमम स्पेस सेवन वन के लिए यूज कर लेना। फिर सप्लाई जो है दो पार्ट में डिवाइड होता है, सेक्शन सेवन वन में ओके कुछ ऐसी एक्टिविटी जो फॉर कंसिडरेशन होगी तो सप्लाई बोली जाएगी, ओके, और बाकी कुछ ऐसी एक्टिविटी जो फ्री होगी विदाउट कंसिडरेशन होगी तो वो सप्लाई बोली जाएगी, वो सप्लाई बोली जाएगी। तो भाई साहब अब इसमें हम क्या करेंगे, ओके सेवन, सप्लाई इंक्लूड्स में विद कंसिडरेशन, विदाउट कंसिडरेशन, और जितना आपने टाइटल दिया विदाउट कंसिडरेशन बस उतनी ही स्पेस आपको छोड़ना है, बाकी का स्पेस आपको जो है इसके लिए यूज करना है विद कंसिडरेशन। विद कंसिडरेशन में आपको सेक्शन सेवन वन ए, ओके सेवन वन ए जो अभी हम पढ़ रहे हैं, सेक्शन सेवन वन क्लॉज ए, और उसको डिवाइड करना है सेवन वन बी में। तो सेवन वन ए और सेवन वन बी में डिवाइड करना है। जितना सेवन वन बी का टाइटल दोगे आप, इंपोर्टेशन ऑफ सर्विस।
Importation of service, okay, importation of services, okay, बस इतना ही स्पेस इसको देना, इससे ज्यादा मत देना। बाकी मैक्सिमम स्पेस, ओके, यहाँ पे मुझे जो चाहिए वो सेवन वन ए के लिए चाहिए। तो इस तरह से आपको ड्रॉ करना है। तो ये जो है <clears throat> चलिए यहाँ पे ड्रॉ करो, <clears throat> ड्रॉ करो, आपका हो जाए पूरा फ्लो, और पूरे दो पेजेस मुझे लगेंगे और उसके बाद का भी पेज मुझे लगेगा। चलो ड्रॉ करो, आपका हो जाए तो बताओ। हो गया? चलिए ये आपको ड्रॉ करना है, स्क्रीनशॉट ले लो इसका, स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए बेटा, अब आपको करना क्या है, अब आपको ये जो सेवन वन ए है, ये सेवन वन ए यहाँ पे मैं, ओके, ये सेवन वन ए अब हम क्या करेंगे, अब हम बेटा पहले सेवन वन ए को कंप्लीट करेंगे, फिर सेवन वन बी लिखेंगे, फिर सेवन वन सी को कंप्लीट करेंगे, कंप्लीट एनालिसिस होगा और फिर सेक्शन सेवन टू, ओके, इस पे बात करेंगे। तो अभी आपको क्या करना है, ये जो सेवन वन ए के लिए आपने स्पेस छोड़ा है, ये सेवन वन ए को आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। ओके, तो ये सेक्शन सेवन वन ए यहाँ पे, चलिए सेक्शन सेवन वन ए लिखिए, सेक्शन सेवन वन ए लिखिए, सेवन वन ए को कंप्लीट करो वहां पे। All forms of supply <clears throat> of goods और सर्विसेज और बोथ, अब उसको सब पार्ट में लेना। पहला लिखो such as sale, transfer, barter, exchange, licence, rental, lease और disposal made or agreed to be made for consideration in the course or furtherance of business, in the course or furtherance of business. चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये आपको बनाना है सेक्शन सेवन वन ए, ठीक है। अब देखिए सेक्शन सेवन वन ए जो है स्टार्ट कैसे होगा, ऑल फॉर्म्स गुड्स और services for consideration in the course of business, किसी भी फॉर्म में आप देखो दोगे, फिर वो फॉर्म सेल होगा, ट्रांसफर, बार्टर होगा, एक्सचेंज, लाइसेंस, रेंटल, लीज या डिस्पोजल, या इसके अलावा कोई भी फॉर्म होगा गुड्स और सर्विसेज जो आपने फॉर कंसिडरेशन दिया, in the course of business दिया, तो हम उसके ऊपर जीएसटी लगाएंगे। मतलब एक यहां पे पॉइंट गवर्नमेंट ने क्लियर कर दिया, और वो ये क्लियर किया कि भाई साहब आप किसी भी तरह से कमाओगे, किसी भी तरह से कमाओगे in the course of business goods और सर्विसेज सप्लाई करके हमें जीएसटी चाहिए। ओके, आप ये नहीं कह सकते कि भाई सर ये तो कॉन्ट्रैक्ट में हमने कमाया पर जीएसटी में नहीं आता है, वैसा नहीं आता है, और गवर्नमेंट उसके यहाँ पे पछड़े में पड़ना ही नहीं चाहती। गवर्नमेंट कहती किसी भी फॉर्म में सप्लाई कर भाई तू, हमें जीएसटी चाहिए, दैट्स ऑल। ये जस्ट एग्जाम्पल है। उसके इसलिए हमें ये समझना जरूरी है क्या कि गुड्स यानी क्या, नो डाउट जीएसटी के कॉन्टेक्स्ट में गुड्स यानी क्या, दूसरा जीएसटी के कॉन्टेक्स्ट में सर्विसेज यानी क्या, इसको भी समझना बहुत जरूरी है। उसके बाद में सर क्या हमें जीएसटी में सेल की definition, sale, transfer, barter, exchange, licence, rental, lease और डिस्पोजल, क्या ये डेफिनेशन देखना जरूरी है? सच कहूं तो ये डेफिनेशन का कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं है। <coughs> डेफिनेशन क्यों डिफाइन की जाती है एक्ट में कि भाई उस डेफिनेशन के बाहर की एक्टिविटी होगी तो फिर वो जीएसटी के स्कोप में नहीं आएगी, पर ये तो जस्ट एग्जाम्पल है और इसके बाहर की एक्टिविटी भी होगी तो वो ऑल फॉर्म में आ जाता है। इसलिए गवर्नमेंट ने ये सोचा कि इन वर्ड्स को डिफाइन करने में कोई मतलब नहीं है, ये जस्ट एग्जाम्पल है। फिर आपका ट्रांजैक्शन सेल से हो, ट्रांसफर से हो, बार्टर से हो, एक्सचेंज से हो, लाइसेंस से, रेंटल, लीज या डिस्पोजल से हो, किसी भी टाइप का ट्रांजैक्शन हो, ओके, डिफाइन करके क्या फायदा। इसलिए गवर्नमेंट इसको इसके डेफिनेशन में पढ़ा ही नहीं। और सच कहूं क्या, ये वर्ड्स का कोई रिलेवेंस नहीं है पूरे जीएसटी में। क्यों? ये जस्ट एग्जांपल के लिए, क्योंकि एक लाइन जो वर्ड है ना ऑल फॉर्म, ये ऑल फॉर्म में ही वो क्लियर कर देते हैं कि भाई हम सब कुछ लेने वाले हैं, हम सब कुछ लेने वाले हैं, ऑल फॉर्म्स कवर करने वाले हैं। तो भाई साहब ओके, ये वर्ड्स में मत पढ़ो, जाओ मत। कंसिडरेशन है, बिजनेस है, पैसा मिला है, गुड्स का मिला है, सर्विस का मिला है, क्या जीएसटी आ जाएगा? हाँ जीएसटी आ जाएगा, दैट्स ऑल। ओके, फिर कोई भी कॉन्ट्रैक्ट हो, फिर आपका डेवलपमेंट एग्रीमेंट हो, राइट टू ट्रांसफर एग्रीमेंट हो, okay, any, any type of agreement हो, ओके, पैसा मिला, बिजनेस मिला, गुड्स और सर्विस का, दैट्स ऑल, जीएसटी आ जाएगा। समझा क्या? ओके, समझा होगा तो बोलो यस सर। ओके, अब तो हमारे लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट है इस सेवन वन ए का? सेवन वन ए का ये इंपॉर्टेंट है कि गुड्स यानी क्या, सर्विस यानी क्या, अग्रीड टू बी मेड यानी क्या, okay, agreed to be made यानी क्या, कंसिडरेशन यानी क्या, ये मेन फैक्टर है, और बिजनेस यानी क्या। भाई साहब ये हमें पांच चीजें बहुत डेप्थ में देखनी है सेवन वन ए में। ओके, तो स्टेप बाय स्टेप ओके हम यहाँ पे, अ, हर चीज को डिटेल में एनालाइज करेंगे विथ ऑल दिस क्लैरिफिकेशन। और ख्याल रखना all this conditions are cumulative conditions. ये सारी जो कंडीशंस है ना, ओके, ये चारों क्यूमुलेटिव है, एक साथ फुलफिल होनी चाहिए। कभी-कभी क्या होता है, कभी-कभी ऐसा होता है कि बिजनेस है पर कंसिडरेशन नहीं, कंसिडरेशन है पर बिजनेस नहीं। ओके, सब क्यूमुलेटिव होना चाहिए और ये सप्लाई फॉर कंसिडरेशन होना चाहिए। फॉर का भी अपना एक इंपॉर्टेंस है, इसके ऊपर तो पूरा यहाँ पे सर्कुलर है कि आपका सप्लाई फॉर दिस कंसिडरेशन होना चाहिए तो ही जीएसटी आएगा, in the course of business होना चाहिए तो ही जीएसटी आएगा, ये सारी चीजें प्रूव होना चाहिए तो ही आपके ऊपर जीएसटी लगाया जाएगा। तो चलिए भाई साहब, अब सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे गुड्स की डेफिनेशन। आर यू रेडी? चलो ओके, अरे यार इधर चले गए, ओ एंड में चले गए, चलो कोई बात नहीं। हम्म। अब आ जाते हैं यहाँ पे नेक्स्ट गुड्स की डेफिनेशन। अगर गुड्स की डेफिनेशन देखते हैं सेक्शन 252 में, तो कहते हैं every kind of movable property. Goods में क्या आएगा, एक एक वर्ड को मैंने यहाँ एनालाइज किया है। गुड्स के डेफिनेशन में आएगा every kind of movable property. मतलब क्या? Okay, all movable items that can be physically transported from one place to another, वो गुड्स के डेफिनेशन में आएगा। कोई नई बात नहीं है, आपने डेफिनेशन पढ़ी है। ओके, पर गुड्स में क्या नहीं आएंगे वो स्पेसिफिकली कहते हैं goods excludes money and securities. I repeat, goods excludes money and securities, यानी मनी ट्रांजैक्शंस या सिक्योरिटी ट्रांजैक्शंस गुड्स में नहीं आएंगे। Okay, for example it does not include transaction in currency. Okay, money के ट्रांजैक्शन जैसे कन्वर्जन ऑफ करेंसी, डिपॉजिट और withdrawal of money from bank, और securities like stock, bond, okay, derivatives etcetera as defined under SCRA. SCRA मतलब लिखना हो तो लिख लेना, सिक्योरिटीज कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन एक्ट।
मतलब मनी भी मूवेबल है, प्रॉपर्टी है, वर्थ है उसके अंदर, पर आप किसी को पैसा देते हो, डिपॉजिट करते हो, विड्रॉ करते हो, जो मनी के प्योर ट्रांजैक्शन करते हो, पैसा देना पैसा लेना, ओके, इन्वेस्टमेंट लगाना, इन्वेस्टमेंट वापस लेना, लोन देना, लोन वापस लेना, ये ट्रांजैक्शंस इवन दो जिसमें पैसा शिफ्ट होता होगा, पैसा मूवेबल होगा, तभी वो गुड्स नहीं माना जाएगा, नहीं तो मुश्किल हो जाएगी भाई। ओके, अगर पैसा लेने देने पे, सिर्फ पैसा लेने देने पे अगर जीएसटी आ जाएगा तो आप किसी को पैसा नहीं दोगे, क्योंकि पैसा दिया जीएसटी, पैसा लिया जीएसटी, मुश्किल हो जाएगा। तो प्योरली मनी ट्रांजेक्शन जीएसटी के स्कोप में नहीं आएगा। सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन जीएसटी के स्कोप में नहीं आएगी। यहां पे आपको अपने माइंड को एक ओके जोरदार धक्का देना है। क्या धक्का देना है? दो धक्का कि सेल ऑफ गुड्स एक्ट आपने पढ़ा, बड़ी okay sale of goods act में पढ़ा और बहुत ओके रट्टा मार के पढ़ लिया कि सेल ऑफ गुड्स एक्ट में सिक्योरिटीज गुड्स माना जाता है, लेकिन भाई साहब हम जीएसटी पढ़ रहे हो, जीएसटी में सिक्योरिटीज को गुड्स नहीं माना जाएगा। मतलब आप शेयर खरीदोगे, शेयर बेचोगे, तो जो शेयर खरीदना, शेयर बेचना, बॉन्ड खरीदना, बॉन्ड बेचना, या फिर derivative contract, call option, put option, future contract, okay, जो भी ऐसी सिक्योरिटीज जो सिक्योरिटीज कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन एक्ट में डिफाइंड है, ओके, वो सिक्योरिटीज के ट्रांजैक्शन जो भी सेल परचेस के होते हैं उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा, उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। ओके, अब आपका ये कहना है कि सर पर सिक्योरिटीज पे ब्रोकरेज लगता है, क्या ब्रोकरेज पे जीएसटी आएगा? यस आएगा, वो सर्विस के डेफिनेशन में आगे कवर किया है। ब्रोकरेज है या कोई अदर चार्जेस लगते हैं सिक्योरिटीज के, वो आएंगे। Merely securities, I repeat the word, merely securities contract, वो जीएसटी के स्कोप में नहीं आएगा। ओके, अब गुड्स की डेफिनेशन क्या कहती है? गुड्स की डेफिनेशन कहती है गुड्स स्पेसिफिकली इंक्लूड्स, गुड्स में स्पेसिफिकली क्या इंक्लूड किया जाएगा? एक्शनेबल क्लेम्स। हाँ, अब यहां पे भी जोरदार धक्का मारो, मारो जोरदार धक्का। और हमने कहीं तो भी पढ़ा था कि एक्शनेबल क्लेम गुड्स में नहीं आते, जीएसटी में भाई साहब एक्शनेबल क्लेम गुड्स के डेफिनेशन में रखे गए हैं। ओके, और मैं इस बार तो आपको गेमिंग का एक बहुत अच्छा केस भी बताऊंगा आगे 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 देखो होता है क्या। ओके, गेम क्राफ्ट का बहुत ही जबरदस्त केस था और बहुत जबरदस्त पॉइंट पे लड़ा गया था। ओके, और लॉटरी, बेटिंग, गैम्बलिंग, ये सारे एक्शनेबल क्लेम्स ओके जीएसटी के स्कोप में आते हैं। इसलिए ओके एक्शनेबल क्लेम क्यों गुड्स के डेफिनेशन में रखा गया? क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट को lottery, betting, gambling, online gaming, okay, ये सारे एक्टिविटी पे जीएसटी लगाना है। और ऑनलाइन गेमिंग पे तो भाई साहब अभी उन्होंने 28% का जीएसटी लगा के सबका बैंड बजाया, सबका बैंड बजाया हुआ है। तो अब इन ट्रांजैक्शन पे जीएसटी लगाना है और ये सारे ट्रांजैक्शन एक्शनेबल क्लेम्स कहे जाते हैं। ओके, और बाकी एक्शनेबल क्लेम भी आते हैं। Okay, arrears rent, insurance claim, ये एक्शनेबल क्लेम आते हैं। ओके, अब गवर्नमेंट को क्या करना था? गवर्नमेंट को कुछ लिमिटेड स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम पे जीएसटी लगाना है। तो सबसे पहले एक्शनेबल क्लेम को गुड्स के डेफिनेशन में डालो। हाँ, फिर उस एक्शनेबल क्लेम पे किस पे जीएसटी लगाना है और किस पे जीएसटी नहीं लगाना है वो बाद में डिसाइड करेंगे। पर भाई साहब पहले एक्शनेबल क्लेम को तो गुड्स में डालो, तो ही तो हमके हमें वो राइट्स मिलेंगे, स्कोप मिलेंगे कि हम लॉटरी, बेटिंग, गैम्बलिंग पे जीएसटी लगा सके। ओके।
ग-, अ, लगा सके। तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए यहाँ पे एक्शनेबल क्लेम, ओके, वो गुड्स के डेफिनेशन में लाया गया। अभी बहुत से करंट सिनारियो जो ऑनलाइन गेमिंग से रिलेटेड है, बहुत अच्छी हिस्ट्री बताऊंगा, थोड़ा वेट करना, थोड़ा वेट करना। Okay, schedule three, schedule three not treated as supply में, वहां फिर से एक्शनेबल क्लेम आएगा, वहां पे पूरी हिस्ट्री आपको बताऊंगा। ओके, ऑनलाइन गेमिंग की क्या हुआ था, क्या ओके केस आया, हाई कोर्ट का क्या डिसीजन आया, और उसके ऊपर ओके हमारे फाइनेंस मिनिस्टर दीदी ने क्या डिसीजंस लिए, ये सब आपको बताऊंगा, बड़ा इंटरेस्टिंग केस रहेगा। ओके, अभी तो बस इतना समझ लो, एक्शनेबल क्लेम गुड्स के डेफिनेशन में डाला है। As well as goods includes growing crops and grass. Okay, मतलब जो ग्रोइंग क्रॉप सेल होते हैं, आपने ओके फाउंडेशन लेवल पे पढ़ा है, कॉमर्स में इलेवन ट्वेल्थ पे पढ़ा है कि ग्रोइंग क्रॉप्स वगैरह जो सेल हो गए, okay <clears throat> whether they are attach to the land और not, okay, but which are intended for sale, वो भी गुड्स के डेफिनेशन में आएंगे और उस पर भी जीएसटी आ सकता है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि जीएसटी लगाए या ना लगाए, हम स्पेसिफिक डिस्कस कर रहे हैं गुड्स है या नहीं है। हाँ, गुड्स होने के बाद जीएसटी लगेगा नहीं लगेगा, सप्लाई बोला जाएगा नहीं बोला जाएगा, वो आगे का डिस्कशन है। अभी हम फोकस कर रहे हैं कि जीएसटी के कॉन्टेक्स्ट में गुड्स क्या आता है। तो गुड्स की डेफिनेशन अगर हम देखें तो मैं ब्रॉडली इसको तीन पार्ट में डिवाइड करता हूं। पहला, what goods means. Goods means every kind of movable property, money और सिक्योरिटीज उसमें नहीं आएंगे, लेकिन स्पेसिफिकली दो बातें उसमें इंक्लूड होगी, एक एक्शनेबल क्लेम्स और दूसरा going growing crops and grass, whether they are attached to the earth और not, whether and that okay intended for sale. Okay, जो इंटेंडेड फॉर सेल है ओके वो गुड्स के डेफिनेशन में कवर हो गए। ये तो रही गुड्स की डेफिनेशन, बहुत ही सिंपल डेफिनेशन, कुछ इसमें स्पेशल और डिस्कस करने लायक नहीं है। और जो भी हमें डिस्कस करना है मनी, सिक्योरिटीज और एक्शनेबल क्लेम, ये तीन पॉइंट पे हमें और डेप्थ में जाना है जो हम आगे जाएंगे। चलिए, ये गुड्स की डेफिनेशन खत्म हुई हमारी यहाँ पे। उसके बाद में नेक्स्ट सर्विसेज। अब वो सर्विसेज के बारे में क्या कहते हैं? सर्विसेज के बारे में सर्विस की डेफिनेशन भी बहुत अच्छी ड्राफ्ट की है, मजा आएगा। मेरे साथ सबने जोर से पढ़ना, जहां बैठे वहां पढ़ना जोर से, कि आपके घर वाले आ जाए क्या हो गया क्या हो गया क्या हो गया, तो आप कहोगे जीएसटी पढ़ रहे हैं, जीएसटी पढ़ रहे हैं। ओके, तो देखो यहाँ पे वो क्या कह रहे हैं, सर्विस है सेक्शन 2102, एनीथिंग, बोलो जोर से एनीथिंग, ऐसा हाथ घुमा के, anything, anything other than goods. मतलब इतनी गवर्नमेंट यहाँ पे क्लेवर ड्राफ्टिंग करती है ना, क्या बताऊं आपको। गवर्नमेंट कहती है गुड्स के कॉन्ट्रैक्ट छोड़ के ऐसा दुनिया का कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जो इंडिया में कैरी आउट किया है जिसमें गुड्स नहीं होगा पर पैसा मिला है, ओके पैसा मिला है, तो वो कॉन्ट्रैक्ट सर्विस मान लिया जाएगा। गवर्नमेंट टेक्निकल डेफिनेशन में पड़ी नहीं, service means it's involve some labour, skill, knowledge, knowledge and something something for consideration. हाँ, गवर्नमेंट कहती है इंडिया के कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जिसमें गुड्स नहीं होगा मतलब वो सर्विस का है, दैट्स ऑल, मतलब वो सर्विस का है, दैट्स ऑल। अरे sir but no but shut, only cut to cut. Okay, अरे सर कुछ भी आएगा, हाँ कुछ भी आएगा इसके अंदर, अरे नहीं, एनीथिंग अदर देन गुड्स।
Anything other than goods. Sir immovable property है और इमूवेबल प्रॉपर्टी का लीज कॉन्ट्रैक्ट किया, एनीथिंग अदर देन गुड्स। अरे सर कंफ्यूज कर रहे हो, इमूवेबल प्रॉपर्टी पे जीएसटी नहीं आता। मैं अभी भी इमूवेबल प्रॉपर्टी पे जीएसटी कहाँ लगा रहा हूँ? मैं तो इमूवेबल प्रॉपर्टी का लीज कॉन्ट्रैक्ट कह रहा हूँ, इमूवेबल प्रॉपर्टी का रेंट कॉन्ट्रैक्ट कह रहा हूँ। रेंट कॉन्ट्रैक्ट, हमने इमूवेबल प्रॉपर्टी थोड़ी बेची। तो इमूवेबल प्रॉपर्टी के lease, rental, licence contract, yes anything. इसलिए कभी भी कोई क्लाइंट तुम्हारे पास आया और उसने कहा कि अरे सर ये जीएसटी लगता है क्या, ओके वहीं चेयर पे खड़े हो जाना और उसको कहना anything other than goods. Okay, anything other than goods, तो गुड्स के डेफिनेशन में आएंगे यहां पे। तो anything other than goods, money and securities. हाँ, मनी और सिक्योरिटीज भी इससे एक्सक्लूड किया है, मनी और सिक्योरिटीज भी इसमें इंक्लूड किया है। तो it encompasses all activities and transaction that are not categorized as a goods, money and securities. तो जहां तक देखा जाए, आपका क्लाइंट ने कोई भी नाम से कॉन्ट्रैक्ट लाया, बस एक सवाल पूछना, क्या इसमें गुड्स है तो फिर गुड्स का माना जाएगा, गुड्स नहीं है तो सर्विस का माना जाएगा। हाँ, कुछ सप्लाई उन्होंने एक्सक्लूड की है शेड्यूल 3 में, हम बाद में देखेंगे, पर अभी तो बेसिक लेवल पे ये डेवलप करो। Now service also specifically includes activity relating to money use और कन्वर्जन। ओके, यूज ऑफ मनी और कन्वर्जन ऑफ मनी, मतलब it incorporates the service that involve use of money or the handling or conversion of money from one form of currency to another form of currency, provided that separate consideration, इसको हाईलाइट करना, provided that separate consideration is charged for such activity. मतलब क्या, हम मनी ट्रांजैक्शन नहीं लेंगे, ना गुड्स में लेंगे ना सर्विस में लेंगे। हम सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शंस नहीं लेंगे, ना गुड्स में लेंगे ना सर्विस में लेंगे। मनी और सिक्योरिटीज हम दोनों में भी नहीं लेंगे, हम दोनों में भी नहीं लेंगे। फिर <clears throat> फिर ये क्या है? ये है कि अगर आपने किसी को पैसा दिया उस पर जीएसटी नहीं, पर वो पैसा देने का सेपरेट कंसिडरेशन लगाया, सुनना, वो पैसा देने का सेपरेट कंसिडरेशन लगाया, for example interest, processing charges, तो वो सर्विस है। Okay, separate consideration for example interest, okay, processing charges, example लिख दो, एग्जांपल इंटरेस्ट या कमीशन, इंटरेस्ट या कमीशन, ओके, तो उस पर जीएसटी आ जाएगा। तो या फिर पैसा यूज कर, कन्वर्जन करने दिया, dollar to rupees, rupees to dollar, आपने टू थाउजेंड का नोट जाने दो वो अभी निकाल दिया, ओके, आपने फाइव हंड्रेड का नोट दिया, चेंज लिया, उसका कमीशन लगा, ओके, फॉरेन करेंसी को कन्वर्ट करने का कमीशन लगा। अगर किसी ने पैसा यूज करने का सेपरेट चार्ज किया, कन्वर्ट करने का सेपरेट चार्ज किया from one denomination to another denomination, तो वो जो सेपरेट चार्ज करना वो सर्विस माना जाएगा। ओके, वो बैंक चार्जेस है, विड्रॉ किया, बैंक चार्जेस वगैरह सब सर्विस है। ओके, तो बैंक में डिपॉजिट करना, बैंक से विड्रॉ करना, वो ट्रांजैक्शन इन मनी हुआ, पर डिपॉजिट का सेपरेट कंसिडरेशन लेना इंटरेस्ट वो सर्विस हुई। हाँ, डिपॉजिट का इंटरेस्ट मिला कहां से, या आपने लोन दिया उसका इंटरेस्ट मिला, आपने अनसिक्योर्ड लोन दिया उसका इंटरेस्ट मिला, क्योंकि पैसा यूज करने दिया आपने, बैंक ने, बैंक ने इंटरेस्ट लगाया पैसा यूज करने का, वो, वो सर्विस है, वो सर्विस है। देखो मैंने ये नहीं कहा कि जीएसटी आएगा नहीं आएगा, मैंने कहा सर्विस है या नहीं है। बी केयरफुल, जीएसटी आएगा नहीं आएगा हम बाद में बात करेंगे, इट्स अ सर्विस। नाउ, नाउ उसके बाद में नेक्स्ट अगर हम बात करें, इसमें कुछ सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन भी इंक्लूड किए जाएंगे, जैसे definition is further clarified to explicit state that services cover, underline, services cover facilitating or arranging the transaction in securities. This includes brokerage charges, portfolio management charges related to buying and selling of securities in a financial market. Okay, अब थोड़ा इस बात को समझना कि सिक्योरिटीज जो है, ओके, सिक्योरिटीज यहाँ पे सर्विस के डेफिनेशन में नहीं आएगी, सिक्योरिटीज सर्विस के डेफिनेशन में नहीं आएगी, लेकिन सिक्योरिटीज को फैसिलिटेट करने के लिए, सुनना, सिक्योरिटी को फैसिलिटेट या arranging the transaction in securities, जैसा ब्रोकरेज, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट या अदर कोई भी चार्जेस लगते हैं, money lending, sorry securities lending charges वगैरह जो भी हो गए, तो ऐसे कोई भी चार्जेस जो सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन को फैसिलिटेट करता है या उसको डील अरेंज करवाता है, वो सर्विस में माने जाएंगे। ओके, और एक्सक्लूड में तो मैंने कहा, ओके, जहां तक ये service excludes goods, money and securities. Okay, securities में सारे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, ओके, वो एक्सक्लूड किए जाएंगे। तो ये जो दो डेफिनेशन हमने देखी यहाँ पे, गुड्स और सर्विसेज की, क्या इंक्लूड होगा, क्या स्पेसिफिकली इंक्लूड होगा और क्या एक्सक्लूड होगा, यहाँ पे हमने समझने की कोशिश की। चलो तो इसका एक हम चार्ट देख लेते हैं। अब आ जाओ आप चार्ट पे। हाँ, ये जो चार्ट है, अब <clears throat> आपको ये ड्रॉ करना है आपके चार्ट नोटबुक में। ख्याल रहे page number cross page number देना है आपको, ओके, और क्रॉस पेज नंबर देने के बाद आपको ये केयरफुली अच्छे से ड्रॉ करना है और पढ़ते वक्त आपको ये चार्ट पे प्रैक्टिस करना है। ये चार्ट फिर कंबाइन होकर आपको चार्ट बुक में भी मिल जाएंगे और वॉल चार्ट में मिल जाएंगे, पर पहले आप ड्रॉ करो। तो यहाँ पे चलिए ड्रॉ करो इसको, ड्रॉ करो इसको, गुड्स एंड सर्विस कंबाइन करके चार्ट बना रहा हूँ, गुड्स एंड सर्विस का कंबाइन करके चार्ट बना रहा हूँ। हाँ हाँ, सप्लाई के टू पेजेस छोड़ने के बाद, सप्लाई के दो और उसका बैक पेज छोड़ने के बाद, यानी सप्लाई के टोटल तीन पेज छोड़ने के बाद, सप्लाई के तीन पेजेस छोड़ने के बाद।
हाँ भाई तौसीफ, हो गया आपका तो बताओ। हो गया तो बताइए प्लीज। चलो स्क्रीनशॉट ले लो इसका। और आपको ये सप्लाई के जो तीन पेज मैंने बोला, दो कनेक्टेड और एक बैक, उसके बाद ड्रॉ करना है, उसके बाद ड्रॉ करना है। चलिए एक बार डेफिनेशन को ध्यान से समझ लीजिएगा। जो भी डेफिनेशन है मैंने समअप करके यहाँ बनाया हुआ है, एक चार्ट बनाया, बहुत अच्छा चार्ट बनाया। गुड्स मीन्स क्या, अगर आपने ध्यान से केयरफुली लिखा होगा, इसको पढ़ा होगा, तो गुड्स मीन्स क्या, every kind of movable property. और सर्विस मतलब क्या, एनीथिंग अदर देन गुड्स। ये दो लाइन में सब कुछ कवर हो जाता है भाई। ओके, जो मूवेबल के कॉन्ट्रैक्ट है वो गुड्स में जाएंगे। ओके, और जिसमें मूवेबल प्रॉपर्टी नहीं है पर कॉन्ट्रैक्ट है, पैसा कमाया जा रहा है, वो सर्विस है। जैसा कंसल्टेंसी सर्विस है, ट्रेनिंग, मेरे कॉन्ट्रैक्ट में गुड्स नहीं है, ट्रेनिंग सर्विस है, गुड्स तो एंसिलरी है, नोट्स, मेन कॉन्ट्रैक्ट सर्विस का है। कंसल्टेंट है, मैनेजमेंट कंसल्टेंसी सर्विसेज है, ओके, टेलीकम्युनिकेशन सर्विस है, गुड्स नहीं है।
ओके, दुनिया भर आर्किटेक्ट सर्विस है, गुड्स नहीं है, इंटीरियर डेकोरेटर सर्विस है, गुड्स नहीं है। दुनिया के कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जिसमें गुड्स मेन पार्ट नहीं है, ओके, वो एंसिलरी हो सकता है पर मेन पार्ट नहीं है, वो सर्विस कॉन्ट्रैक्ट है। Okay, anything other than goods, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट करते हो जो डोमिनेंट सर्विस का है वो सर्विस में जाएगा। दो लाइन में उन्होंने पूरी दुनिया कवर कर ली। हाँ, ये कहा गया कि जो एक्सक्लूसिव ट्रांजेक्शन मनी के हो गए, सिक्योरिटीज के हो गए, वो डेफिनेशन में नहीं लिए जाएंगे। लेकिन कुछ स्पेसिफिकली इंक्लूड हो गया। ओके, क्या स्पेसिफिकली इंक्लूड होगा? ओके, तो वो कहते हैं इसमें इंक्लूड होगा एक्शनेबल क्लेम्स। हाँ, एक्शनेबल क्लेम के बारे में थोड़ा पेशेंस रखना, वेट करना, बहुत अच्छे से डिस्कशन में लूंगा, आप ओके फुल्ली सेटिस्फाइड हो जाओगे, और वो शेड्यूल थ्री में लूंगा। ओके, अभी से भी इतना याद रखो कि एक्शनेबल क्लेम जो है वो गुड्स के डेफिनेशन में आएगा। And growing crops, okay, grass etcetera, actually ये एक्सेट्रा है। ओके, तो ये एक्सेट्रा ये आप कंप्लीट कर लेना है इसको बाद में। Okay, whether they attach to the land और not intended for sale, okay आप कंप्लीट कर सकते हो, तो ये भी गुड्स के डेफिनेशन में आ सकता है। नाउ सर्विस की अगर हम बात करें तो सर्विस, ओके, सर्विस में स्पेसिफिकली कहा गया कि हम मनी नहीं लेंगे, ओके, सिक्योरिटीज नहीं लेंगे, पर इससे रिलेटेड आपने सेपरेट कंसिडरेशन लगाया, ओके, सेपरेट कंसिडरेशन लगाया तो वो सर्विस मानी जाएगी। जैसे फॉर यूज ऑफ मनी आपने सेपरेट कंसिडरेशन इंटरेस्ट लगाया, कन्वर्जन ऑफ मनी आपने कमीशन लगाया, ओके, या टू फैसिलिटेट और arranging the transaction of securities, okay, तो उसके लिए ब्रोकरेज वगैरह लगाया, तो इसके लिए जो भी एक्स्ट्रा चार्जेस आपने लगाए, ओके, वो हम यहाँ पे डेफिनेटली ओके सर्विस के डेफिनेशन में कवर करेंगे। इस तरह से उन्होंने गुड्स और सर्विस का डेफिनेशन यहाँ पे दिया। इसके जो ये डेफिनेशन के बेस पे मैं कौन से सेक्टर पे इस डेफिनेशन का ज्यादा इंपैक्ट हो सकता है वो सेक्टर एनालाइज करूंगा। एक बैंकिंग सेक्टर जो जिनका ट्रांजेक्शन नहीं, लोन देना, लोन लेना है, कमीशन लेना एंड बहुत सारे चार्जेस लगाना, ओके, तो नो डाउट बाकी तो हर सेक्टर को ये डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये तो एक्ट की डेफिनेशन है। लेकिन मेजर मैं अभी जो डिस्कशन कैरी आउट करूंगा अब मनी और सिक्योरिटीज जो एक्सक्लूड किया, क्योंकि अगर आपको ये पता चल जाए कि क्या एक्सक्लूड किया तो फिर डेफिनेशन को समझना आसान है। इसका थोड़ा डिटेलिंग करते हैं मनी एंड सिक्योरिटीज के बारे में। चलिए, तो यहाँ पे ये जो है आपने चार्ट अच्छे से बना लेना है। अब आते हैं नेक्स्ट डिस्कशन पे और वह है meaning of money. Sir definition, दोनों भी डेफिनेशन मनी को एक्सक्लूड करती है। क्या मनी डिफाइंड है? यहाँ डिफाइंड है। ओके, मैं आपको कह दूं जहां सेक्शन की जरूरत है वहां सेक्शन तो मैं रेफर कर ही रहा हूं, don't worry for that. Okay, कुछ कॉन्सेप्ट हमें यहाँ पे ओके जो है अंडरस्टैंडिंग पर्पस के लिए समझ लेना है। जैसे मनी, मनी जो है ये एग्जाम में तो नहीं पूछेंगे, पर ओके इस, इसका मीनिंग में कुछ पॉइंट्स ऐसे है कि जो आपको एमसीक्यू के लिए याद रखना है। मनी मतलब Indian legal tender of any foreign currency. Okay, उसके बाद में इंडियन लीगल टेंडर भी कवर कर लिया है, या फॉरेन करेंसी भी कवर कर लिया है, या cheque promissory note bill of exchange. हाँ, cheque promissory note bill of exchange ये मनी के डेफिनेशन में डाला हुआ है। यानी अगर आप किसी को प्रॉमिसरी नोट देते हो, बिल ऑफ एक्सचेंज देते हो, तो वो मनी में भी आता है, और आपको कहो तो एक्शनेबल क्लेम में भी आता है। एक्शनेबल क्लेम जो है हम बाद में बात करेंगे, प्लीज प्लीज अभी कोई डाउट नहीं। उसके बाद में letter of credit, draft, pay order, traveller cheque, ये मनी में, यानी अगर आपके ट्रांजेक्शन आपने लेटर ऑफ क्रेडिट दिया, ड्राफ्ट दिया, ओडी दिया, ट्रैवलर चेक दिया, तो वो भी ट्रांजेक्शन इन मनी जाए, माने जाएंगे। Money order, postal electronic remittance और any other instrument recognise by RBI, ये मनी के ट्रांजेक्शन में कवर होगा। पर ये वाला पार्ट जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है और ये आप एमसीक्यू के लिए याद रखना। और वो कौन सा, बट शैल नॉट इंक्लूड्स, क्योंकि जो मनी में नहीं आएगा उसके ऊपर जीएसटी आएगा। बोले एक बार मुंह घुमा के, जो मनी में नहीं आएगा उसके ऊपर जीएसटी आएगा। इसलिए हमें ये याद रखना जरूरी है कि मनी में क्या नहीं आता है। तो वो कह रहे हैं but shall not includes any currency that is held for its numismatic value. अगर कोई ऐसी करेंसी जिसके अब सिर्फ न्यूमिस्टिक वैल्यू है, ओके, वो मनी में नहीं आएगा। सर थोड़ा एक्सप्लेन करो ना। ओके, एक्सप्लेन मतलब ओके <clears throat> यहाँ पे एग्जाम्पल लिखना है तो आपके पुराना पूरा पुराना हजार का नोट, पुराना ओके अशोका के जमाने का copper coin, gold coin, okay, ऐसे कोई कॉइन्स है या पुराने नोट्स है, ओके, जो पहले करेंसी थे पर आज करेंसी नहीं है, आज उसकी न्यूमिस्टिक वैल्यू हो सकती है। जैसे अशोका के इरा का कोई कॉपर कॉइन मिल जाए, गोल्ड कॉइन मिल जाए, तो वो कॉइन तब करेंसी था पर आज उसकी न्यूमिस्टिक वैल्यू हो सकता है कि वो ऑक्शन में करोड़ में चले जाए। तो ऐसे कोई पुरानी करेंसी, ओके, आप आ, लिख सकते हो gold coin, copper coin of Ashoka's era, okay, वो ऐसी कोई पुरानी करेंसी, तब वो करेंसी थी चार हजार साल पहले, तीन हजार साल पहले, दो हजार साल पहले, लेकिन आज उसकी न्यूमिस्टिक वैल्यू है। ओके, अगर वो करेंसी जिसकी न्यूमिस्टिक वैल्यू है बेचा गया और करोड़ों में कमाया गया तो उस पर भी जीएसटी आ सकता है। ओके, सिंपल वर्ड में example antique coin. Okay, antique coin जो है, ओके, न्यूमिस्टिक वैल्यू है उसकी, जिसपे आप स्टडी कर रहे हो, कलेक्शन कर रहे हो, ओके, तो एंटिक कॉइन आप लिख सकते हो, एंटिक नोट्स आप लिख सकते हो, तो मनी के डेफिनेशन में लिया जाएगा। ओके, तो ये हमने डेफिनेशन देखा मनी का और ये पॉइंट आपको याद रखना है। उसके बाद में कुछ फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन्स जो मनी से रिलेटेड होते हैं और स्पेशली बैंकिंग सेक्टर या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कैरी करते हैं, वहां जीएसटी की अप्लीकेबिलिटी कैसे होती है, ये पॉइंट को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि डेफिनेशन से मनी एक्सक्लूड किया है। जैसे financial services by banks and institution. Banks and financial institution offer range of financial services including lending, borrowing, investment activity, often using various financial instrument. जैसे अगर आप बैंकिंग सेक्टर देखते हो तो बहुत सारी okay banking activities, financial instrument वहां यूज होते हैं। Exclusion of money and securities. Definition of goods and services explicitly, okay, underline, exclude the money and securities from their scope. Okay, instrument included in money. जैसे अगर आप फाइनेंशियल सेक्टर्स देखते हो या बैंकिंग सेक्टर देखते हो तो कौन से इंस्ट्रूमेंट मनी के डेफिनेशन में आते हैं? तो definition of money encompasses like a cheque, okay, cheque bank आपको दे रही है, ड्राफ्ट, Pay orders, promissory note, letter of credit, ये सारे जो इंस्ट्रूमेंट आपको जो दे रही है बैंक, ओके, वो मनी के ट्रांजैक्शन है। आपसे चेक लिया, चेक किसी को दिया, ये मनी के ट्रांजैक्शन है। चेक पे कुछ वैल्यू लिखी होगी, ड्राफ्ट पे कुछ वैल्यू लिखी होगी, एक ड्राफ्ट दिया जिसके ऊपर 100 करोड़ लिखे हुए हैं, तो ड्राफ्ट की वैल्यू 100 करोड़ है भाई उस इंस्ट्रूमेंट की, ओके, लेकिन जहां तक देखा जाए वो प्योरली मनी का ट्रांजेक्शन है, ओके, उसके ऊपर कोई जीएसटी नहीं आएगा। Transaction solely, solely involving this instrument fall outside the definition of service, okay. लेकिन हाँ, जो ड्राफ्ट के चार्जेस, चेक के चार्जेस, जो ड्राफ्ट के चार्जेस, चेक के चार्जेस, ओके, जहां तक देखा जाए पे ऑर्डर के चार्जेस एक्स्ट्रा लगाए, सेपरेट लगाए, भाई चेक इशू करने के चार्जेस लगाए, ड्राफ्ट इशू करने के कमीशन लिया गया, पे ऑर्डर इशू करने का सेपरेट कंसीडरेशन लिया गया, उस पर जीएसटी। Don't get confuse. Draft देना कुछ वैल्यू का, मतलब उसके ऊपर 50 करोड़ लिखा है, 100 करोड़ लिखा है, वो 50 करोड़ का ड्राफ्ट देना उस पर जीएसटी नहीं है, वो 50 करोड़ का चेक देना उस पर जीएसटी नहीं है। पर cheque issue charges, draft making charges, commission, उसके लिए सेपरेट चार्ज, ये ड्राफ्ट बनाने के लिए सेपरेट कमीशन लिया, वो सेपरेट कमीशन ओके जीएसटी में आएगा। तो ड्राफ्ट कमीशन वगैरह, पे ऑर्डर कमीशन वगैरह, उसके ऊपर जीएसटी आता है। सर ये पेटीएम वगैरह जो है, यूपीआई वगैरह, क्या ये ओके मनी के डेफिनेशन में आएंगे? बिल्कुल। अगर आप देखते हो कि कोई भी इंस्ट्रूमेंट रिकॉग्नाइज बाय आरबीआई, फिर वो ऑनलाइन क्यों ना हो, okay Paytm, UPI, money, okay, इसमें जो आप पैसा ट्रांसफर करते हो उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा, लेकिन उसका कमीशन जो पेटीएम लगाती है या बैंक्स लगाती है उसके ऊपर जीएसटी आ सकता है, सेपरेट कमीशन जो है। ई वैलेट वगैरह, ई वैलेट में आप जो है ट्रांसफर करते हो उस पर जीएसटी नहीं आएगा, पर उसका कमीशन पे जीएसटी आएगा। Money includes commercial paper and certificate deposits. Okay, देखो money also cover transaction in commercial paper and certificate deposit since they are okay resemble promissory note. ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बैंकिंग सेक्टर का अगर आपको क्वेश्चन पूछ लिया गया ओके कैलकुलेशन में और ये दिया गया commercial paper issued by okay यहाँ पे बैंक्स या certificate of deposits issued by banks, तो commercial paper certificate of deposits जो है ओके ये मनी के डेफिनेशन में आएगी because it is equivalent to promissory note. Okay, issuing draft or letter of credit are likewise not considered as a supply. However, there additional element of taxability present and separate consideration is charged related to such activity, तो वहां जीएसटी आ जाएगा। मतलब ड्राफ्ट है, मनी ऑर्डर है, इसके सेपरेट कंसिडरेशन लिए तो उसका जीएसटी आ जाएगा। हाँ, एक डिस्कशन मैं आपसे लेना चाहूंगा। ओके, क्रिप्टो करेंसी, क्रिप्टो करेंसी लिखना है लिख देना, ये बर्निंग इश्यू है। क्या क्रिप्टो करेंसी मनी में आएगा? ओके, तो ऊपर हाईलाइट में लिख देना। ओके, ऊपर हाईलाइट में लिख देना, नीचे का स्पेस मत यूज करना, ऊपर हाईलाइट में लिख देना crypto, crypto not recognise, not recognise.
Not recognise by RBI, not recognise by RBI. तो क्रिप्टो ट्रांजैक्शन क्या जीएसटी के स्कोप में आएँगे? Yes, GST payable, yes, GST payable on crypto transaction. Okay, वो नॉट रिकॉग्नाइज बाय आरबीआई है, जीएसटी उसके ऊपर आएगा। Okay, not in the definition of money, अगर आप स्पेशली क्रिप्टो करेंसी की बात कर रहे होगे तो। चलिए, वो लीगल टेंडर से बाहर रखा हुआ है, क्रिप्टो करेंसी के लीगल टेंडर के बाहर रखा हुआ है। चलिए, अगर हम एक बार फिर से एनालिसिस करें तो एक्टिविटी इन मनी, डिपॉजिट और withdrawal of money from bank, पैसा देना, पैसा लेना, डिपॉजिट करना, विड्रॉ करना, लोन देना, वापस लेना, इन्वेस्टमेंट करना, वापस लेना, ये ट्रांजैक्शन इन मनी है। ओके, बोरोइंग और रिपेमेंट्स ट्रांजैक्शन मनी है, पर उसके इंटरेस्ट लगाना, प्रोसेसिंग फीस लगाना, इंटरेस्ट लगाना, प्रोसेसिंग फीस लगाना, उसके वो सेपरेट कंसिडरेशन है, उसके ऊपर जीएसटी आ जाएगा। Commission on conversion of rupees to coin, dollar to rupees, इसके ऊपर जीएसटी आ जाएगा। ठीक है, तो आ, क्योंकि ये सेपरेट कंसिडरेशन है, वो टैक्सेबल होगा। चलिए, अब मैं एक जो चार्ट निकालने वाला हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है और अभी डोर बाँध रहा हूँ, ये हमारे आगे के डिस्कशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। स्पेशली मैं डिस्कस करूंगा इंटरेस्ट। तो नीचे जो जगह है वहां लिखना टाइटल, एक चार्ट बनाएंगे, सभी बनाओ मेरे साथ, इंटरेस्ट। वहां नोटबुक में बना, नोटबुक में नीचे, इसके नीचे जगह दी गई मैंने इंटरेस्ट, इसमें दो पार्ट करना, interest on loan advances, advances और डिपॉजिट्स। आपने किसी को लोन दिया उस पर इंटरेस्ट, आपने किसी से लोन लिया उस पर इंटरेस्ट, उस पर इंटरेस्ट, एडवांसेस पे इंटरेस्ट, या आपने डिपॉजिट रखा बैंक में उसका इंटरेस्ट मिला आपको, ठीक है। आपने किसी को एफडी दिया या किसी कंपनी में डिपॉजिट्स रखा उसका इंटरेस्ट। और दूसरा इंटरेस्ट लगता है इंडिया में interest on, interest on delay payment of, delay payment of consideration, consideration for SOG और SOS, interest on delay payment of consideration for SOG और SOS, SOG और SOS, ठीक है। Interest on delay payment of consideration for SOG और SOS।
ठीक है। इंटरेस्ट ऑन लोन एडवांसेस और डिपॉजिट, तो लिखना very important point, it is covered in the definition of service, in the definition of service, वो सर्विस माना जाएगा, it is covered in the definition of service. Second point, but, but यहाँ ऐसा रेड पेन से लिखना मेरे लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट है, but, but government has, government have exempted, exempted such, government have exempted such interest, government have exempted such interest by notification number, by notification number, exemption chapter में देखेंगे twelve two thousand seventeen, twelve two thousand seventeen, bracket में refer exemption chapter, exemption chapter, refer exemption chapter. Credit card का इंटरेस्ट टैक्सेबल है, वो एग्जम्पशन चैप्टर में देखेंगे, क्या एग्जम्पशन है क्या टैक्सेबल है हम देखेंगे। जैसे क्रेडिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड का इंटरेस्ट टैक्सेबल है, पर बाकी इंटरेस्ट एग्जाम रखा हुआ है, ठीक है, ठीक। ये मतलब मेरा ये स्टेज पे कहना क्या है, ये स्टेज पे कहना है कि ये पॉइंट समझा क्या आपको? ये पॉइंट क्या कहता है कि इंटरेस्ट लोन एडवांसेस और डिपॉजिट का it's a service, it's a service but exempted. ख्याल रहे there is a difference between non taxable और एग्जाम्प्ट, आपको बहुत ध्यान रखना है यहाँ पे। नॉन टैक्सेबल मतलब ओनली छह product, day to day life में भी आपने ये वर्ड नहीं यूज करना, अरे वो इंटरेस्ट तो नॉन टैक्सेबल है, नहीं, इंटरेस्ट एग्जाम्प्ट है। एग्जाम्प्ट होना मतलब टैक्सेबल, एग्जाम्प्ट होना मतलब taxable but exempted. Interest is a service, it's a supply, it's a taxable but exempted. और ख्याल रखना, एग्जाम्प्ट हम उसको ही कर सकते, एग्जाम्प्ट हम उसको ही कर सकते जो टैक्सेबल है। जैसा मैं फेस टू फेस क्लास ले, लेता हूं तो मैं क्लास के बाहर उसको ही निकाल सकता हूं या छुट्टी उसको ही दे सकता हूं जो मेरे क्लास में है। इमेजिन करो कि कोई बंदे ने मेरा क्लास नहीं लगाया, बाहर से जा रहा है और मैंने उसको कहा जा तुझे निकाल दिया, वो पूछेगा आया कौन, आया कौन। इन शॉर्ट ओके, यहाँ पे जो टैक्सेबल के स्कोप में आता है, जो जीएसटी के स्कोप में आता है, उसको भी हम एग्जाम कर सकते हैं।
तो इन सिंपल वर्ड मेरा ये कहना है कि ये इंटरेस्ट सर्विस है, बट अभी फिलहाल एग्जम्प्टेड है टू प्रमोट, ओके, यहाँ पे इकोनॉमिकल ऑब्जेक्टिव गवर्नमेंट ये बूस्टर देना चाहती है इकोनॉमी को कि लोन, लोग लोन ले, एडवांसेस ले, डिपॉजिट ले, उससे ओके यहाँ अपना इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट करे और इंडस्ट्रियल ग्रोथ करे। फिलहाल गवर्नमेंट उस इंटरेस्ट को यहाँ पे बेनिफिट देना चाहती है। हाँ, क्रेडिट कार्ड को नहीं दे रही है, ओके, क्रेडिट कार्ड को नहीं दे रही है बात अलग है, क्रेडिट हम वो एग्जाम्पशन चैप्टर में पढ़ेंगे, क्रेडिट कार्ड के इंटरेस्ट पे जीएसटी लगा रही है, ओके, क्योंकि गवर्नमेंट सोचती है वो तो कन्वीनियंस ही है। ओके डन, ये था इंटरेस्ट ऑन लोन एडवांसेस और डिपॉजिट्स। दूसरा, अगर हम यहाँ पे ध्यान रहे, <clears throat> दूसरा interest on delay payment of consideration for SOG और एसओएस। अब इंटरेस्ट ऑन डिले पेमेंट ये भी एक टर्म आती है जीएसटी में जो अभी क्लैरिफाई कर देता हूँ। डिले पेमेंट ऑफ कंसिडरेशन मतलब क्या कि आपने माल बेचा डेटर्स को और डेटर्स से पैसा लेट आया, या आपने लोन नहीं दिया डेटर्स को, आपने कोई एडवांस नहीं दिए डेटर्स को, आपने गुड्स सप्लाई किया और वो गुड्स सप्लाई करने का डिले पेमेंट आया। लिखना होगा तो लिख देना, interest on late payment by debtors, simple word में लेट पेमेंट बाय डेटर्स। तो ये इंटरेस्ट सर्विस भी है, सुनिएगा, ये इंटरेस्ट सर्विस भी है और इस पर जीएसटी भी आता है। ओके, तो लिखो सर्विस मतलब एनीथिंग अदर देन गुड्स, ये इंटरेस्ट लगाया एनीथिंग अदर देन गुड्स में आता है। ओके, तो it is covered, it is a service, it is a service and and taxable, service and taxable, उसके ऊपर जीएसटी भी आएगा। Refer detail discussion, discussion in value of supply chapter, VOS मतलब value of supply chapter, detail discussion हम वहां पे करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हमने यहाँ पे इंटरेस्ट को क्लासीफाई किया। अभी तो मेरा डिस्कशन नो डाउट इससे ही कनेक्टेड था, और साथ साथ में मैंने ये इंटरेस्ट भी ले लिया। तो ये इंटरेस्ट वैल्यू का पार्ट माना जाता है, इसके ऊपर जीएसटी आता है, इस पे, इस पे कोई एग्जम्पशन नहीं है। हाँ, अगर इंटरेस्ट लोन एडवांसेस और डिपॉजिट का होगा तो उसके भी बेनिफिट मिल जाएगा। चलो, अगर आपको समझ में आया होगा तो फटाफट आई टाइप करो, समझ में आया होगा तो फटाफट आई टाइप करो। ये हमने देखा regarding to money and separate consideration charge for money. Next definition of securities, next definition of securities. The term securities align with the definition given in Securities Contract Regulation Act 1956, जिसको आगे मैं SCRA कहूँगा। ओके, इस एक्ट में जो सिक्योरिटी डिफाइंड है वो सिक्योरिटीज यहाँ पे कंसीडर होगी और जीएसटी के स्कोप में नहीं आएगी।
डेरिवेटिव एंड जीएसटी लायबिलिटी, ये डिस्कशन इंपॉर्टेंट, एमसीक्यू में इसके ऊपर सवाल पूछा जा सकता है, स्पेशली डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट से related. Derivatives as a financial instrument deriving their value from underlying asset and included in the definition of securities under SCRA. Derivatives SCRA में कवर होते हैं भाई, डेरिवेटिव्स SCRA में कवर होते हैं। और मेरे साथ अंडरलाइन किया करो। और एक बेसिक साइकोलॉजी आपको बता दूं, आप अंडरलाइन करोगे अभी मेरे साथ नोट्स में तो नेक्स्ट टाइम जब पढ़ने जाओगे तो ऐसा लगेगा हाँ हाँ पढ़ा हुआ है। और अगर कोई पैरा ब्लैंक देखोगे तो खुद पे डाउट आएगा या मेरे पे डाउट आएगा, सर ने पढ़ाया तो नहीं, पढ़ाया ही नहीं पढ़ाया, या सर ने सिर्फ रीड करके उड़ा दिया। ओके, ये डाउट आते जाएगा, इसलिए आप मेरे साथ पढ़ते जाइए, अंडरलाइन करते जाइए। ओके, साइकोलॉजिकल इफेक्ट ट्रिमेंडस है उसका। Since derivative fall within the category of securities, they are neither considered goods, underline, they are neither considered goods nor services and not subject to GST. जैसे आप पुट ऑप्शन में बिजनेस कर रहे हो, कमा रहे हो, कॉल ऑप्शन में बिजनेस कर रहे हो, कमा रहे हो, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो, तो ऐसे कॉन्ट्रैक्ट पे जीएसटी नहीं आएगा। हाँ, ये कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए अगर सेपरेट कंसिडरेशन लगाया गया, ओके, कमीशन या अदर चार्जेस लगाए गए, तो उसके ऊपर जीएसटी आएगा। चलो कुछ एनालिसिस कर लेते हैं, कुछ चीजें देख लेते हैं यहाँ पे। ना फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट उसका मीनिंग देख लेते हैं। Future contract is an contract between two parties to buy and sell particular asset of specific quantity. Okay, ये कॉन्ट्रैक्ट जो है ये सेल और परचेस का होता है at pre determined price on a specific date in the future. Future में ये जो कॉन्ट्रैक्ट है ये कैरी आउट होगा इतने क्वांटिटी और जिसकी प्राइस आज ही कम फिक्स की जाती है, इसे हेज कॉन्ट्रैक्ट भी कहते हैं। क्या इसके ऐसे कॉन्ट्रैक्ट पे गुड्स जीएसटी आएगा क्या? However, if the settlement of contract take place by way of actual delivery of underlying commodity, then it would be treated as supply of goods and liable to GST. अब थोड़ा ये समझ लेना, वैसे तो ये कॉन्ट्रैक्ट पे जीएसटी नहीं आएगा अगर फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट बिना डिलीवरी का सेटल होता है, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट बिना डिलीवरी का सेटल होता है तो जीएसटी नहीं आएगा। इसके लिए आप फाइनेंशियल मैनेजमेंट पढ़ो। कमोडिटी कॉन्ट्रैक्ट हो गए बिना डिलीवरी के सेटल हुए, शेयर्स के कॉन्ट्रैक्ट हो गए, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट हो गए बिना डिलीवरी के सेटल हुए। वैसे भी शेयर्स जो है, शेयर्स पे तो वैसे भी जीएसटी नहीं आता है, डिलीवरी भी दिया तो भी जीएसटी नहीं आता है। तो जहां तक है फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट कमोडिटी के हो गए, शेयर्स के नहीं, कमोडिटी के हो गए और बिना डिलीवरी के सेटल हो गए तो वो डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट माने जाएंगे, उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। पर एक बात का आप सभी ख्याल रहे, ओके, और यहाँ पे वो क्या ख्याल रखना है कि अगर ये कॉन्ट्रैक्ट कमोडिटी के हो गए, कमोडिटी कॉन्ट्रैक्ट हो गए और वो कॉन्ट्रैक्ट जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है डिलीवरी देने के बाद सेटल हुए तो फिर जीएसटी आएगा, क्योंकि उसमें फिर एक्चुअल गुड्स का सप्लाई हुआ, तो एक्चुअल गुड्स का सप्लाई हुआ और स्पेशली कमोडिटी कॉन्ट्रैक्ट हो गए तो उसके ऊपर जीएसटी आएगा। ये पहला समझा होगा तो वन टाइप करो।
ओके, ये पहला समझा होगा तो अंडरलाइन करो। उसके बाद में forward contract. Forward contract is an agreement between two parties to buy और sell something at specified price on future date. Same, uh, future जैसा ही फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कहता है कि भाई स्पेसिफाइड कॉन्ट्रैक्ट और फ्यूचर डेट को होगा, लगभग सेम ही होता है फॉरवर्ड और future contract. However, settlement take place by way of actual delivery of underlying commodity, then it would be liable to GST. वैसे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट भी डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है, उस पर जीएसटी नहीं आएगा अगर बिना डिलीवरी का सेटल हुआ। पर अगर कमोडिटी होगी और वो कमोडिटी की डिलीवरी देके सेटल हुआ तो फिर जीएसटी आ सकता है। उसके बाद में सिक्योर्ड डेप्ट, a property is pledged as a collateral for loan, the loan is called as secured debt. Okay, and sale, purchase or acquisition or assignment of secured debt does not involve a transaction in money. Okay, hence it, they are securities or not liable to GST. Very important. Okay, bank का कभी, अ, जैसे दो बार ऐसा हुआ कि बैंकिंग सेक्टर का एक न्यूमेरिकल क्वेश्चंस बनाया गया और एग्जाम में पूछा गया और ये कहा गया बैंक एक्वायर्ड सिक्योर्ड डेप्ट ऑफ 500 करोड़, मतलब किसी की सिक्योर्ड डेप्ट हुई, वो बैंक ने सिक्योरिटाइजेशन, अगर आपने ये वर्ड फाइनेंशियल मैनेजमेंट पढ़ा होगा तो उसको सिक्योरिटाइजेशन कहते हैं। तो किसी ओके दूसरे बैंक की सिक्योर्ड डेप्ट एक्वायर कर ली ये बैंक ने, तो सिक्योर्ड डेप्ट एक्वायर करना, ओके, उसको परचेस करना, एक्वायर करना या उसको सेल करना, क्या ये सिक्योर डेप्ट यहाँ पे जीएसटी के स्कोप में आएगा क्या? 500 करोड़ का सिक्योर डेप्ट एक्वायर किया, आप क्या करोगे, टाइम पे तुक्का लगा दोगे, सिक्योर डेप्ट नहीं आएगा, नो जीएसटी। रीजन क्या है? क्योंकि रीजन पे मार्क्स है। रीजन ये बेटा कि ये सिक्योरिटीज ट्रांजेक्शन माने जाते हैं। ओके, सिक्योरिटाइजेशन ये एससीआरए के हिसाब से सिक्योरिटीज ट्रांजेक्शन माने जाते हैं और अगर ये सिक्योरिटी ट्रांजेक्शन माने जाते हैं तो उसके ऊपर जीएसटी नहीं आता है। ओके, और transaction in instrument, transaction in instrument like interest rate swaps, foreign exchange swap are comes under the derivative. Okay, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इंटरेस्ट रेट स्वैप, ये सब आपको एफएम में समझाया जाएगा। ओके, अभी मेरे को मत पूछना, फाइनेंशियल मैनेजमेंट सब्जेक्ट जब पढ़ोगे उसमें आ जाएगा। इंटरेस्ट रेट स्वैप है, फॉरेन एक्सचेंज रेट स्वैप है, ओके, ये डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट में आते हैं और ये अगर डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट में आते हैं तो इस पर भी जीएसटी नहीं आएगा। ये table important for your exam, चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए, ये पढ़ के जाना। इसके छोटे छोटे क्वेश्चन एमसीक्यू में भी पूछे जाते हैं, या जब कोई वो न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाते हैं और उसमें एडजस्टमेंट्स देते हैं तो हो सकता है आपको सिक्योर डेप्ट की एडजस्टमेंट ओके दे, या आपको transaction in, uh, instrument like interest rate swap, foreign exchange rate swap के अगर अमाउंट दी जाए तो ये सिक्योरिटीज ट्रांजेक्शन या डेरिवेटिव्स का ट्रांजेक्शन, रीजन रिमार्क आपको सही ढंग से लिखना है और लिखना है कि not liable to GST. Okay, ये टेबल समझा क्या? यस और नो प्लीज बताइए। Now next discussion, securities lending scheme important आ सकता है एग्जाम में। सिक्योरिटीज लेंडिंग स्कीम एग्जाम में इसके ऊपर सवाल पूछा जा सकता है। सिक्योरिटीज लेंडिंग स्कीम क्या होता है? ओके, अब देखो यहाँ पे बहुत सी बार Supply of securities under securities lending scheme by lender is not a transaction in security, underline, it's not a transaction in securities as it does not entail the disposal of securities. It is facilitating or arranging the transaction in securities. ये बहुत important है. Securities. Thus the activity of lending of securities would be treated as supply of service by the lender and the GST is required to be discharged, okay, by the lender on the fees charged in respect of lending securities. In, in respect of lending securities. Note, securities lending scheme, lender of security lend the borrower through a approved intermediary to borrow under arrangement for specified period with a condition that borrower will return the equivalent security with the same type or class at the end of specified period along with corporate benefits, okay, accruing on the securities. Sir, underline, highlight के अलावा कुछ नहीं समझा, मैं हूं ना, समझा रहा हूं आपको। समझ लो मेरे पास रिलायंस के शेयर पड़े हुए हैं और दस हजार शेयर पड़े हुए हैं। अज्यूम करो भाई, अज्यूम करो मेरे पास दस हजार शेयर रिलायंस के पड़े हुए हैं, ठीक है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है और रियल सेंस में मेरा नेचर ऐसा है कि अगर मैं कुछ शेयर में इन्वेस्ट करता हूँ तो मैं लॉन्ग टर्म करता हूँ, उसको देखता भी नहीं हूँ बाद में, हो गया जो हो गया इन्वेस्टमेंट, ओके, और अच्छे कंपनी में इन्वेस्ट करके रख देता हूँ। अब लॉन्ग टर्म है, मैं नहीं छेड़ता हूँ। अब यहाँ समझ लो, एग्जाम्पल लेते हैं, आ, कोई नाम, हाँ रोहन ले लेते हैं। ओके, रोहन जो है वो भाई यंग बंदा है, एनर्जेटिक बंदा है, शेयर मार्केट में नया नया है, ओके, और ट्रेडिंग करना चाहता है। अब उसको लग रहा है कि रिलायंस के शेयर जो है आगे फ्यूचर में बढ़ेंगे और उसको डिलीवरी बेस काम करना है, उसको ऐसा डे टू डे के बेस में काम नहीं करना है, डिलीवरी बेस में काम करना है। अब उसको दस हज़ार शेयर में ट्रेडिंग करना है। दस हज़ार शेयर रिलायंस के खरीदना कोई अभी आसान तो नहीं है रोहन के लिए, हाँ, लेकिन ओके वो बंदा आगे फ्यूचर में सीए बन जाएगा, मेरी बेस्ट विशेष है, ओके, और सबको ही है, तो यहाँ पे वो बंदा जो है सीए बन जाएगा तब खरीद लेगा। तो ऐसे सिचुएशन में रोहन को जो है यहाँ पे दस हज़ार शेयर में ट्रेडिंग करना है। अब ये दस हज़ार शेयर में जब उसको ट्रेडिंग करना है, पर खरीद तो नहीं सकता, डिलीवरी बेस्ड ट्रेडिंग करना है, कोई call option, put option, forward contract में भी नहीं करना है। तो यहाँ पे सेबी ने एक स्कीम को अप्रूव किया है जिसका नाम है सिक्योरिटीज लेंडिंग स्कीम। रोहन मेरे पास आ गया और कहा Vishal Sir कैसे हो आप? मैंने कहा अच्छा है। तो सर मैंने सुना आपके पास रिलायंस के दस हज़ार शेयर है। मैंने कहा हाँ है। तो सर ये जो है मुझे ये दस हज़ार शेयर बोरो करना है आपसे, आपके डीमैट से मेरे डीमैट में शिफ्ट करना है छः महीने के लिए। सर छः महीने का टाइम दो, मैं इसमें बहुत कमा के दूंगा। वैसे भी आपके पास लॉन्ग टर्म है, आप तो बेचने वाले नहीं हो, मेरे डीमैट में आप मुझे दो, मुझे बोरो करना है। तो मैंने क्या भाई रोहन मेरा क्या बेनिफिट है? रोहन ने कहा सर आपका बहुत बेनिफिट है इसमें, ओके आप सिर्फ मुझे बोरो करने दो। तो मैंने कहा ठीक है, पर ये डायरेक्ट नहीं जाता है, थ्रू स्पेसिफाइड इंटरमीडिएट्स जो एनएससी और बीएसई के ब्रोकर है उनके थ्रू ये ट्रांजेक्शन रूट करना पड़ता है। तो मैंने अपने डिमैट से लेन कर दिए या दस हज़ार शेयर रोहन को। रोहन ने उसके ऊपर ट्रेडिंग किया छः महीना, छः महीने के लिए लेन किया, ओके छः महीना ट्रेडिंग किया। ट्रेडिंग करने के बाद मेरे शेयर वापस कर दिए उसने।
मेरे शेयर वापस करने पड़े, इसके मार्जिन मनी वगैरह भी रहता है, उसकी डिटेल में नहीं जाना है, कॉन्सेप्ट को समझ लो। ओके, तो वो जो उसने वापस कर दिए, पर मैंने कहा रोहन तूने तो बहुत कमाया, कुछ तो बेनिफिट दे, कुछ तो प्रीमियम मुझे भी दे। रोहन ने कहा सर मैंने जितना कमाया उसका थर्टी परसेंट प्रीमियम आपका रहेगा। तो मुझे ओके थर्टी परसेंट प्रीमियम मिला, मैं लेंडर था। और ख्याल रहे ओके, एक लाइन, एक लाइन जो अभी मैं कहने, कहने जा रहा हूँ, जिंदगी में याद रखना, जिंदगी में याद रखना जब तक जीएसटी आपके साथ है। जिसको भी पैसा मिलता है वो ऑलवेज सप्लायर होता है। ओके, जैसा आपका और मेरा कॉन्ट्रैक्ट, मेरे को पैसा मिला मैं सप्लायर हूँ, ये बेसिक फंडा है जीएसटी का। जिसको पैसा मिला वो सप्लायर होता है, कंसिडरेशन जिसको मिला वो, और जो कंसिडरेशन देता है वो रिसिपिएंट होता है ऑलवेज। तो मैंने ट्रांजेक्शन किया लेंडिंग ऑफ सिक्योरिटीज, जो सिक्योरिटीज मैंने लेंड किया उसके ऊपर तो जीएसटी नहीं आएगा, पर उसका कंसिडरेशन प्रीमियम में लिया, बेनिफिट्स लिए थर्टी परसेंट, तो मैं सप्लायर ऑफ सर्विस हुआ। और लेंडर जिसने प्रीमियम लिया थर्टी परसेंट, ओके, तो स्टॉक लेंडिंग स्कीम के तहत ओके यहाँ पे मैं प्रीमियम ले सकता हूँ, कॉर्पोरेट बेनिफिट ले सकता हूँ। तो सीबीआईसी सर्कुलर क्या आया कि जो प्रीमियम मिला थर्टी परसेंट, वो प्रीमियम जो है it's not a transaction in securities, it's to facilitate और अरेंजिंग द ट्रांजेक्शन इन सिक्योरिटीज, और एनीथिंग विच इज फैसिलिटेटिंग और अरेंजिंग द ट्रांजेक्शन इन सिक्योरिटीज, ओके, वो सर्विस में स्पेसिफिकली इंक्लूड किया गया है। अगर वो सर्विस में इंक्लूड किया गया है तो वो सप्लाई के अंडर में आएगा और उसके ऊपर जीएसटी आएगा। अगर आपको ये समझा होगा तो सिक्योरिटीज लेंडिंग का एसएल एसएल टाइप कीजिएगा, सिक्योरिटीज लेंडिंग का एसएल एसएल टाइप कीजिएगा। चलो फटाफट टाइप कीजिए। Done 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 done. I hope आपको ये क्लियरली समझ में आ गया। चलो नेक्स्ट, एक और सवाल खड़ा होता है, taxability of share capital held in intermediary company by parent company. ये क्लैरिफिकेशन इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये क्लैरिफिकेशन 2023 का क्लैरिफिकेशन है। ओके, और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट फॉर एग्जाम, इंपॉर्टेंट। भाई साहब मैं कह रहा हूँ 2017 से जो जो भी चीजें मैंने इंपॉर्टेंट कही वो एग्जाम में आई। <laughs> आपको क्लू दे रहा हूँ, जो जो भी चीजें मैंने इंपॉर्टेंट कही वो एग्जाम में आई, ये आपको क्लू दे रहा हूँ, ठीक है। तो <clears throat> जैसे सिक्योरिटी लेंडिंग स्कीम में जो मुझे थर्टी परसेंट प्रीमियम मिला, तो जो लेंडर है मैं, मेरे हाथ में थर्टी परसेंट पे जीएसटी पे करना पड़ेगा। अब सवाल ये था कि होल्डिंग कंपनी ने सब्सिडरी कंपनी में शेयर होल्ड करके बाय किए, जैसे टाटा ग्रुप ने ओके अपने ही सब्सिडरी कंपनी के इसमें बाय किए शेयर, तो क्या शेयर होल्ड करना, बाय करना, क्या उस पर जीएसटी आएगा? Whether the activity of holding share by holding company, by uh, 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 holding of subsidiary company will treated as supply of service or not, whether same will attract GST. पता नहीं सीबीआईसी ने क्यों क्लैरिफाई किया, पर सच कहूं तो ये अगेन सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन है, वो सर्विस में नहीं आते। ये तो कॉमन बच्चा भी बता देगा, पर सीबीआईसी ने क्लैरिफाई किया है, याद रखना। ओके, देखो सिक्योरिटीज।
not covered in goods और services. Shares are neither classified as a goods nor services. Purchase or sale of share not a supply. Purchase or sale of share or securities in isolation, underline the word, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, in isolation does not constitute SOG or SOS. To qualify as a supply of service, it should be covered under section 7 of CGST Act. मतलब अगर सप्लाई कहना है तो सेक्शन 7 में भी आना चाहिए। ओनली सिक्योरिटीज के ट्रांजैक्शन होते हैं तो वो एसओजी और एसओएस में नहीं आएंगे। No inherent service in holding shares. Holding shares of subsidiary company by holding company by itself does not constitute the provision of services. Consequently, the act of holding company, uh, the act of holding company holding shares of subsidiary company cannot be regarded as a supply of service from the holding company to the subsidiary company and is not subject to GST. It's not subject to GST. तो भाई साहब, ओके, मनी और सिक्योरिटीज के जितने भी पॉसिबल ऑप्शन हैं हमारे इंस्टीट्यूट के मटेरियल के CA, CMA, CS तीनों के सारे पैरामीटर्स मैंने यहाँ पे ले लिए और मनी और सिक्योरिटीज के सारा डिस्कशन मैंने यहाँ कवर कर लिया। तो इस तरह से मनी और सिक्योरिटीज का डिस्कशन हमारे यहाँ कंप्लीट होता है। ठीक है, चलिए, तो मैंने सेक्शन सेवन वन ए में आपको क्या कहा? सेक्शन सेवन वन ए कहता है it includes all form of supply of goods और services both such as such as sale, transfer, barter etcetera. चलो, जहां तक है गुड्स की बात है, गुड्स हमने देख लिया। What do you mean by goods हमने देख लिया। Okay, what do you mean by services हमने देख लिया। ओके, तो अब जहां तक देखा जाए, अब आते हैं ये वाले पार्ट पे, सच एज। वैसे सच एज का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है क्योंकि ये जस्ट एग्जांपल है, इसलिए आपको बहुत डेप्थ में नहीं जाना है। What do you mean by sale under GST, जैसे सेल ऑफ गुड्स एक्ट में सेल की डेफिनेशन इंपॉर्टेंट हो सकती है, ट्रांसफर बार्टर की डेफिनेशन इंपॉर्टेंट हो सकती है, यहाँ बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है डेफिनेशन और डिफाइन भी नहीं किया। जीएसटी में सेल यानी क्या, ट्रांसफर बार्टर यानी क्या, कुछ भी डिफाइन नहीं किया उन्होंने। उन्होंने क्यों, क्यों डिफाइन नहीं किया? लॉजिकली बिल्कुल सही है। जब ऊपर कह रहे हैं ऑल फॉर्म ऑफ सप्लाई तो इसका क्या रिलेवेंस आता है? कुछ भी नहीं आता है। Okay, all form of supply जो एग्री हुआ फॉर कंसिडरेशन या in the course of business, उस पर जीएसटी आ जाएगा। इसलिए इसको इतना आपने ओके इंपॉर्टेंस भी मत देना, तवज्जो भी मत देना। ओके, तो तभी देख लेते हैं कि इनके मीनिंग क्या होते हैं। मैंने नीचे दिया ओके सेल, अगर हम देखें तो सेल यानी क्या, एक general meaning, okay explanation, okay, और ये एक्सप्लेनेशन एज पर, ओके यहां लिख देना एज पर डिक्शनरी मीनिंग, क्योंकि ये इसमें डिफाइंड नहीं है, ये जीएसटी लॉ में एक भी वर्ड डिफाइंड नहीं है। सेल जिसमें ओनरशिप या टाइटल ट्रांसफर होते हैं, ट्रांसफर ऑफ पोजेशन। हाँ, अब कभी-कभी आपको कंफ्यूज करते थे कि भाई ओके गुड्स का पोजेशन ट्रांसफर हुआ है फॉर कंसिडरेशन, जैसे हायर परचेस, एग्जाम्पल आपको लिखना है तो आप लिख सकते हो hire purchase, HP transaction, okay, hire purchase, possession transfer हुआ है पर ओनरशिप नहीं हुई है, जीएसटी आएगा या नहीं आएगा? अब हो गया आप कंफ्यूज, अरे ये ओनरशिप तो दिया ही नहीं, किसने कहा सेल पे जीएसटी है? भाई जीएसटी जो है ऑल फॉर्म ऑफ सप्लाई जिसमें कंसिडरेशन है, दैट्स ऑल। फिर जस्ट आपने पोजीशन दिया हो, ओके, जस्ट आपने पोजीशन दिया हो पर सेल नहीं किया हो, समझ में आया क्या? सेल नहीं किया, सिर्फ पोजीशन दिया हो for consideration, hire purchase transaction, okay, finance lease transaction, okay, yes, उस पर भी जीएसटी आएगा। उसके बाद में next barter, okay, barter transaction हो गए, जैसे मैंने आपको कुछ दिया, जैसे सिंपल एग्जांपल बार्टर ट्रांजैक्शन का ले लो, ओके, कि, अ, आर्किटेक्ट सर्विस समझ लो, मैंने आपके कोई आर्किटेक्ट, मेरा एक क्लाइंट है, ओके, अब बार्टर ट्रांजैक्शन क्या हुआ, उसके सारे ओके, अ, जीएसटी के कंप्लायंस, इनकम टैक्स के कंप्लायंस मैं करके देता हूँ, उसने मेरा घर का आर्किटेक्ट डिजाइन लिया, हमने फीस से टॉप कर दी, एग्जांपल बता रहा हूँ। तो ऐसे कोई बार्टर ट्रांजेक्शन हो गए गुड्स के अगेंस्ट में गुड्स, सर्विस के अगेंस्ट में सर्विस, इस पे दोनों पे भी जीएसटी आएगा। मैंने जो सप्लाई किया उस पर भी जीएसटी आएगा, उसने जो सप्लाई किया in the course of business उस पर जीएसटी आएगा। ओके, उसने आर्किटेक्ट सर्विस दी जीएसटी आएगा, मैंने टैक्स कंसल्टेंसी सर्विस ली जीएसटी आएगा। हाँ, वैल्यूएशन कैसे होगा वो वैल्यूएशन रूल में देखेंगे। अगर बार्टर करते हो तो वो केस में वैल्यूएशन कैसे होगा। ओके, यहाँ पे एक्सचेंज करते हो, जैसे आपने ओके नया मोबाइल खरीदा in exchange of old mobile, okay, तो यस वो केस में जो नया मोबाइल खरीदा in exchange of old mobile उस पर भी जीएसटी आएगा। कैसे आएगा, वैल्यूएशन कैसे होगा, ओके ये हम देखेंगे। ये जरूरी नहीं कि कंसिडरेशन मनी में होना चाहिए, consideration must be there, consideration must be there, consideration other form में भी होगा तो भी जीएसटी आएगा। ओके, सो फिर सर हमने मनी की डेफिनेशन क्यों देखी? अरे मनी की डेफिनेशन हमने इसलिए देखी कि गुड्स के कंसिडरेशन के लिए नहीं देखी मनी की डेफिनेशन। मनी की डेफिनेशन हमने देखी कि गुड्स और सर्विस में मनी के ट्रांजेक्शन नहीं आते हैं। हाँ, पर आपने जो गुड्स दिया उसमें आपको मनी भी मिल सकता है, आपने जो सर्विस दिया गुड्स दिया उसके अगेंस्ट में अदर कंसिडरेशन भी मिल सकते हैं। What do mean by consideration हम देखेंगे। ओके, तो बार्टर एक्सचेंज ट्रांजेक्शन, ओके, हम यहाँ पे ये जीएसटी के स्कोप में आते हैं। लाइसेंस आपने ओके, यहाँ permission granted to competent authority in a business, occupations, goods के लाइसेंस, इमूवेबल प्रॉपर्टी के licence, lease transactions, rental transaction, disposal, okay disposal भी यहाँ पे ओके, ये जो है सप्लाई माना जाएगा। जैसे वेस्ट का disposal, waste is a goods, asset का disposal, asset is also goods, any goods, any kind of movable property. फिर आपने असेट बेचा उस पर भी जीएसटी, वेस्ट बेचा उस पर भी जीएसटी, बाय प्रोडक्ट बेचा उस पर भी, उस पर भी जीएसटी। किसी भी टाइप के ट्रांजैक्शंस ओके जहां डिस्पोजल भी हो गए ओके वो भी जीएसटी के स्कोप में आएंगे, क्योंकि गुड्स में जरूरी नहीं कि आपका फिनिश गुड्स ही आता है, गुड्स में असेट, असेट भी आती है। आपने असेट बेची जो मूवेबल थी, आपने वेस्ट बेचा जो मूवेबल था, आपने बाय प्रोडक्ट बेचा जो मूवेबल था। आपको इस टाइप के ट्रांजेक्शन अगर आप करते हो तो उसके ऊपर जीएसटी आता है। तो ये हमने ओके जो पहला पार्ट था, क्या पहला पार्ट था कि सेल ट्रांसफर, ओके ये जस्ट एग्जाम्पल है, पर ख्याल रहे सारे ट्रांजेक्शन जिसमें कंसिडरेशन है, फिर वो बार्टर हो, एक्सचेंज हो, डिस्पोजल हो, गुड्स और सर्विस के होगे, मतलब कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी के होगे या एनीथिंग अदर देन गुड्स के होगे, उसके ऊपर जीएसटी आएगा। ओके, नो डाउट आगे हम इस पर भी बात करेंगे, मेड और agreed to be made for consideration in the course of business. चलिए एक ब्रेक लेते हैं, आगे का डिस्कशन ब्रेक के बाद, ठीक है। चलो चलिए आगे बढ़ने के पहले आपके कुछ क्वेश्चंस, अ, हो सकते हैं, मैं एक बार उसको, अ, दिमाग में आ सकते हैं क्वेश्चन, स्पेशली फ्यूचर और फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड। पहली बात तो मैं आपको ये कह दूं कि फ्यूचर और फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कमोडिटी के होंगे, और अगर आपने पहले स्क्वायर ऑफ कर दिए तो उसके ऊपर जीएसटी नहीं आता है, क्योंकि वो डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट माना जाता है अगर आपने स्क्वायर ऑफ कर दिया तो, और वो सिक्योरिटीज़ में क्लासीफाई होता है और उसके ऊपर जीएसटी नहीं लगेगा।
लेकिन अगर आपको डिलीवरी लेनी पड़ी तो वो कमोडिटी कॉन्ट्रैक्ट होगा, शेयर नहीं, कमोडिटी कॉन्ट्रैक्ट होगा और आपको डिलीवरी लेनी पड़ी तो वो सप्लाई ऑफ गुड्स में क्लासीफाई होता है, क्योंकि वहाँ आपके राइट्स क्रिएट हो गए कमोडिटी के, ठीक है। वो फिजिकली नहीं मूव हो रहा है पर आप कभी भी वो राइट्स पे फिजिकली मूव करवा सकते हो कमोडिटी, इसलिए वो सिचुएशन में वो सप्लाई ऑफ गुड्स में क्लासीफाई होते हैं और उसमें as a supply of goods GST आता है। नेक्स्ट, अब आपका एक सवाल आ सकता है कि सर जो आ, हम डेटर्स को पेनल्टी लगाते हैं in the form of interest, debtors को for delay payment of consideration, तो क्या वो पेनल्टी भी जीएसटी के स्कोप में आती है? यस। जब मैं वैल्यूएशन चैप्टर पढ़ाऊंगा, वैल्यू ऑफ सप्लाई, तो penalty, late fee, interest for delay payment of consideration, ये वैल्यू का पार्ट माना जाता है और उसके ऊपर जीएसटी आता है। डिटेल डिस्कशन बाद में करेंगे, यहाँ डिस्कशन को रोक देना। थर्ड सर <clears throat> वो होल्डिंग सब्सिडरी वाली वाला एक बार रिवाइज कर दो। सिंपल एक लाइन में कहो तो होल्डिंग कंपनी ने सब्सिडरी कंपनी में जो शेयर होल्ड किए गए, शेयर होल्ड किए, वो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सिक्योरिटी माना जाएगा और वो शेयर होल्डिंग पे कोई भी जीएसटी नहीं आएगा। ओके, अब इसके अलावा आपके कोई भी डाउट्स हो गए तो ये तो सिर्फ मैं डेफिनेशन पढ़ा रहा हूँ, आगे धीरे धीरे डिस्कशन में क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। जब वैल्यू ऑफ सप्लाई पढ़ेंगे, जब एग्जम्पशन पढ़ेंगे तो उसमें आपके क्लियर हो जाएंगे। चलिए अब आते हैं एक कॉन्सेप्ट पे और वो है मेड और एग्रीड टू बी मेड। तो मेड और एग्रीड टू बी मेड का मतलब क्या, और इस कॉन्सेप्ट को ध्यान से सुनिएगा। इसमें जो कहा गया है कि ट्रांजैक्शन आपका हो जाना चाहिए या एग्री हो जाना चाहिए, और दोनों केस में वो सप्लाई माना जाएगा, दोनों केस में सप्लाई माना जाएगा। और अगर ओके सप्लाई होता है, अगर सप्लाई होता है तो जीएसटी तो आएगा ना भाई, क्योंकि सेक्शन सेवन वन ए में अगर सप्लाई होता है तो आपके ऊपर जीएसटी आ जाएगा। अब सवाल ये है कि sir supply is made, made का मीनिंग क्या लेना? मेड का मीनिंग लेना कि गुड्स आर ऑलरेडी डिलीवर्ड या सर्विस प्रोवाइडेड और पेमेंट बाद में आया। अरे यार ये क्या हो गया, गुड्स ऑलरेडी डिलीवर्ड पर पेमेंट बाद में आया। तो जनरली जब आप सब गुड्स का सप्लाई कर देते हो, सर्विस रेंडर कर देते हो और पैसा बाद में आता है, तो उस कॉन्टेक्स्ट को मेड कहा जाता है कि सप्लाई इज मेड। और सेकंड होता है अग्रीड टू बी मेड। बेटा अग्रीड टू बी मेड मतलब there is agreement for supply या एडवांस। मैं थोड़ा डिस्कशन करना चाहूंगा एडवांस पे, तो बंद हो रहा है भाई, जस्ट मिनट, जस्ट मिनट। हाँ, अग्रीड टू बी मेड और स्पेशली एडवांस। अब देखो बहुत सी बार सप्लायर ऑफ द गुड्स को आप ओके, ये कोई यहाँ पे ट्रेडर है, मैन्युफैक्चरर है, या ट्रेडर है, मैन्युफैक्चरर है या ट्रेडर है, ठीक है, ये गुड्स का सप्लाई कर रहा है और वो कस्टमर को कर रहा है। अब गुड्स का सप्लाई जब ये कस्टमर को करता है तो ये सिचुएशन में कस्टमर से बहुत सी बार एडवांस मिलता है, एडवांस मिलता है। तो दोनों इवेंट में डिफरेंस क्या हो जाता है, समझ लो एडवांस मिला यहाँ पे टेन फोर एक्स एक्स को, okay, ten four x x को एडवांस मिला और पचास हज़ार का एडवांस मिला हुआ है और एक्चुअल गुड्स का सप्लाई हुआ, मतलब गुड्स की डिलीवरी हुई और के ट्रक में गुड्स लोड हो गया और एक्चुअल गुड्स का सप्लाई हुआ यहाँ पे ओके ट्वेंटी एट एक्स एक्स को। तो सवाल ये आ जाता है कि जीएसटी कब पे होगा, जीएसटी कब पे होगा, क्योंकि एडवांस भी मिला, एडवांस मिला मतलब एग्री हुआ, एग्रीड हुआ आपका, और एक्चुअल सप्लाई बाद में हुआ, तो जीएसटी कब पे होगा, सप्लाई कब माना जाएगा। तो अगर आप सेक्शन सेवन वन ए केयरफुली पढ़ते हो तो आपको जब एडवांस मिला, ये इवेंट भी सप्लाई में कवर हो जाता है, यानी एडवांस मिलते ही to the extent of that advance वो सप्लाई माना जाता है, और वो सप्लाई माना जाता है तो उसके ऊपर जीएसटी आ जाएगा। इन शॉर्ट ओके, हमारी गवर्नमेंट ये मैसेज देना चाहती है कि एग्रीड टू बी मेड में अगर आपको एडवांस मिल जाता है तो उस एडवांस पे भी ओके उसी वक्त यानी अप्रैल में ही जीएसटी लगा दिया जाएगा, अप्रैल में ही जीएसटी लगाया जाएगा, फिर वो सप्लाई ऑफ गुड्स हो या सप्लाई ऑफ सर्विसेज हो। लेकिन ओके एक जुलाई 2017 को, ध्यान सुनना, एक जुलाई 2017 को यहाँ पे 2017 को जीएसटी लॉ पिक्चर में आया और 2017 में ओके जो मैन्युफैक्चरर है, जो मैन्युफैक्चरर है, मैन्युफैक्चरर या ट्रेडर है, जो ट्रेडर है जो गुड्स के सप्लाई करते हैं और जो सर्विस प्रोवाइडर है, जो सर्विस प्रोवाइडर है जो सर्विसेज के सप्लाई करते हैं, इनको मैसेज दे दिया गया, दोनों को मैसेज दे दिया गया एक जुलाई 2017 को कि यस ओके आपको अगर एडवांस भी मिले तो जिस दिन एडवांस मिलेगा उसी दिन आपको जीएसटी देना पड़ेगा, उसी दिन आपको जीएसटी देना पड़ेगा। ओके क्यों? क्योंकि तुमको मिला तो हमको भी चाहिए, एडवांस मिला तो एडवांस पे जीएसटी दो। अब हुआ क्या, ये जो है यहाँ पे ये प्रोविजंस कि एडवांस मिलने पर उतने अमाउंट पे जीएसटी लगा दो और बाकी बचे हुए अमाउंट्स पे जब आप सप्लाई करोगे तब लगाओ। ओके, तो अब ऐसे सिचुएशन में जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर था और ये ट्रेडिंग सेक्टर था ये अपोज में चले गया। ये क्यों अपोज में चले गया? क्योंकि इन्होंने जब से इंडिपेंडेंस मिला और एक्साइज वैट आया तब से एडवांस पे कभी जीएसटी नहीं दिया था। ओके, एक्साइज में भी एडवांस पे एक्साइज ड्यूटी नहीं था, वैट में भी एडवांस पे वैट नहीं था। ये जी, ओके, ये जब टैक्स देते थे तो जब इनवॉइस बनता था तभी टैक्स देता था। तो 60-70 साल की आदत कि कभी एडवांस पे टैक्स नहीं दिया, जब एक्चुअल इनवॉइस बने तभी टैक्स दिया, तो ये 60-70 साल की आदत थी। हाँ, सर्विस सेक्टर में पहले से एडवांस पे टैक्स था, यानी जब सब सर्विस टैक्स आया 1994 में तब से ही अगर सर्विस प्रोवाइडर को एडवांस मिलता है तो उसके ऊपर टैक्स लगेगा, ये पहले से ही था। और बाकी ओके, बचा हुआ टैक्स जो है ओके जब आप एक्चुअल सप्लाई करोगे तब लगेगा। बाकी detail discussion time of supply में होगा ही। और आपके क्वेश्चन देख के मैं सरप्राइज हूँ, इंटर लेवल पे आपको पढ़ाया कि नहीं पढ़ाया आपके फैकल्टी ने? ओके, ये सब इंटर लेवल के कॉन्सेप्ट है। ओके, यहाँ पे तभी नो डाउट आप पूछो, डेफिनेटली मैं ओके जितना मेरे से बन सके मैं आपके क्वेश्चन के आंसर दूंगा, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए 2017 में जुलाई अगस्त सितंबर ओके जहां तक देखा जाए तो ये जो है <clears throat> बहुत अपोज हुआ मैन्युफैक्चरिंग और ट्रेडिंग सेक्टर पे कि एडवांस पे जीएसटी मत लाओ, क्योंकि बहुत सी बार कस्टमर जब एडवांस देता है तो वो एडवांस पे जीएसटी अलग से नहीं देता है, वो लमसम अमाउंट देता है और एडवांस हमारे वर्किंग कैपिटल को हेल्प करता है। इसलिए हमारी जीएसटी की लाइबिलिटी उस इवेंट पे लाओ जब हम एक्चुअल सप्लाई करेंगे, उस इवेंट पे प्लीज जीएसटी लाइबिलिटी लाओ, ओके इनवॉइस पे लाओ रादर देन एडवांस। गवर्नमेंट नहीं मानी, मोदी जी नहीं माने, और तब फाइनेंस मिनिस्टर अरुण जेटली थे, वो तो बिल्कुल नहीं माने, वो कह गए नहीं एडवांस में पैसा आपको मिला, आपको मिला तो हमको भी टैक्स चाहिए। तो ऐसे केस में ओके जब गुजरात के इलेक्शन आगे आने वाले थे, तो गुजरात के इलेक्शन आने वाले थे और मोदी जी को कोई भी हालत में गुजरात इलेक्शन जीतना था, चाहे कुछ भी हो जाए, क्योंकि अगर गुजरात इलेक्शन हार जाते तो उनकी नाक कट जाती, क्योंकि गुजरात मॉडल पे ही बीजेपी और स्पेशली मोदी जी आगे आए थे। तो अब गुजरात के बिजनेसमैन वालों ने धमकी दे दी, ओके, और सारे बिजनेस कम्युनिटी ने उनको हेल्प कर दिया, ओके, कि भाई ये हटाओ ये प्रोविजन जो एडवांस वाला है, ओके, जो specially supply of good sector में एडवांस पे जीएसटी की लाइबिलिटी लाई because of the word agreed to be made, तो एडवांस पे जीएसटी आ जाता है, इसलिए उसको हटाओ। तो एटलास क्या हुआ? ओके, एटलास ये हुआ कि यहाँ पे लगभग नवंबर दिसंबर की बात है 2017 की, मुझे याद है। तो नवंबर दिसंबर में ऐसा हुआ कि यहाँ पे एडवांस पे, ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे एडवांस पे जो है ओके जीएसटी को स्पेशली जो गुड सेक्टर है उसको कैसे बेनिफिट देना, फिलहाल मानना पड़ेगा, नहीं तो इलेक्शन आ गया भाई हार जाएंगे, ओके, और बिजनेस कम्युनिटी का अच्छा होल्ड है, ओके, तो वो सिचुएशन में जहां तक देखा जाए तो मैं आपको ये बता दूं, सुनिए ध्यान से, वो सिचुएशन में आपको ये बता दूं कि यहाँ पे ओके गवर्नमेंट ने फिर एक नोटिफिकेशन लाया, मतलब सेक्शन में रहने दिया, agree to be agree to be made, एक नोटिफिकेशन लाया और ये नोटिफिकेशन आपको याद करना पड़ेगा, नोटिफिकेशन नंबर 67/2017। और ये नोटिफिकेशन में ये कहा गया, जिसको बहुत डिटेल में लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे in the chapter of time of supply, मैं पहले कह देता हूँ, और जो मैं कह देता हूँ कि बाद में डिटेल में पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे जरूर, इसलिए डोंट स्टक विद दैट. नहीं तो कुछ स्टूडेंट की आदत होगी नहीं ना सर बाद में डिटेल में मत पढ़ाना, अभी पढ़ा दो ना सर, अभी पढ़ा दो। अगर मैं अभी पढ़ाने जाऊँ तो हमारी पूरी लाइन एंड लेंथ बिगड़ जाएगी। और बहुत सी बार ऐसा होता है जो आपने क्लास में देखा होगा टीचर के साथ कि भाई आपके डाउट की वजह से उसकी लाइन एंड लेंथ बिगड़ जाती है और डिस्कशन कहीं और अलग चले जाता है, जबकि मैं इसको पढ़ाने वाला हूँ, बहुत अच्छे से पढ़ाने वाला हूँ। अभी बस आप इतना ध्यान दो कि नोटिफिकेशन 66/2017 लाया गया और उसमें कहा गया कि जो सप्लायर ऑफ गुड्स हो गए, बोलो मेरे साथ जोर से, जो सप्लायर ऑफ गुड्स हो गए और गुड्स का सप्लाई करते होगे, तो वो केस में अभी फिलहाल नोटिफिकेशन ये कहता है, वो केस में अभी फिलहाल उसका टीओएस एडवांस पे नहीं आएगा, उसका टीओएस इनवॉइस पे ही आएगा। इसका मतलब ये हुआ कि टेम्पररी बेनिफिट दिया गया है कि जो सप्लायर ऑफ गुड्स पे है वो एडवांस पे जीएसटी नहीं देंगे, जब वो इनवॉइस इशू करेंगे तब जीएसटी देंगे। लेकिन ये बेनिफिट सिर्फ सप्लाई ऑफ गुड्स को दिया गया।
सॉरी, अ, नोटिफिकेशन 66, ओके, 66 बाय 2017, मेरे से गलती होगी, तो 66 बाय 2017 लाया गया और वो 66 बाय 2017 जो है यहाँ पे ये नोटिफिकेशन में कहा गया कि जो सप्लाई ऑफ गुड्स करेंगे, सप्लाई ऑफ गुड्स के ट्रांजैक्शन पे एडवांस पे जीएसटी नहीं आएगा, टीओएस नहीं आएगा, वो सिर्फ इनवॉइस बेसिस पे आएगा। लेकिन जो सर्विस प्रोवाइडर है, सर्विस प्रोवाइडर को ये नोटिफिकेशन लागू नहीं है, मतलब ये एडवांस पे जीएसटी देंगे। ओके ओके, ये एडवांस पे जीएसटी देंगे। ओके, ये समझा क्या? तो यहाँ पे, अ, ये जो है एडवांस पे जहां तक है मैंने क्लैरिटी दी, डिटेल डिस्कशन हम आगे करेंगे। अब देखो वो क्या कहते हैं, GST liability on advance amount received, even though as per term agreed to be made, GST leviable on advance received by the supplier, underline advance received by supplier GST लगता है of goods or service, but following are the amendments made by government by notification in official gazette. Notification number 66 by 2017, very important notification number, आपको याद रखना पड़ेगा। ओके, ये 66 by 2017 क्या कहता है? ये अभी भी चल रहा है, मतलब ये इशू किया था 2017 में और आज भी लागू है। ओके, अभी तक विड्रॉ नहीं हुआ। इसमें पीरियड नोटिफाई नहीं किया था उन्होंने कि एक साल के लिए, दो साल के लिए ये नोटिफाई कर दिया था। ये सोचा था कि फ्यूचर में विड्रॉ कर लेंगे, लेकिन बाद में 66 बाय 2017 आया। ओके, और ये नोटिफिकेशन जो है तब से आज भी लागू है। तो उन्होंने क्या कहा, सप्लाई ऑफ गुड्स होगा तो GST payable only on invoice basis, और ये एडवांस सस्पेंड कर दिया गया बाय नोटिफिकेशन। तो गुड्स होगा तो एडवांस बेसिस पे जीएसटी नहीं आता है, इनवॉइस बेसिस पे आता है। और सप्लाई ऑफ सर्विस होगा तो जीएसटी पेएबल ऑन एडवांस और इनवॉइस विच एवर इज अर्लियर। अगर सर्विस होगा तो यस एडवांस पे जीएसटी आएगा। कैसे आएगा, कैलकुलेशन कैसा होगा, क्या होगा, detail discussion in chapter time of supply. तो सर ये डिस्कशन से हम क्या सीखे, क्या आप दो मिनट में रिव्यू कर देते हो? ये डिस्कशन से आप ये सीखे कि सप्लाई मेड और अग्रीड टू बी मेड है। अग्रीड टू बी मेड में सब एडवांस पे भी जीएसटी आता है, पर फिलहाल जो नोटिफिकेशन 2017 को इशू किया था वो आज भी लागू है। गुड्स के एडवांस पे फिलहाल जीएसटी, अ, इमीडिएट नहीं आता है, उसके इनवॉइस पे आता है, पर हाँ सर्विस सेक्टर में अगर एडवांस मिलते हैं तो जीएसटी आता है। आई होप आपका अगर समझा होगा तो एम टाइप कीजिएगा, मेड और अग्रीड टू बी मेड। चलिए डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। उसके बाद में meaning of consideration, important, very very important, ये आपको ओके, अ, अच्छे से पढ़ के जाना है। अब कंसिडरेशन का मतलब क्या, वो क्या कहते हैं, तीसरा, तीसरा कि देखो भाई एक सप्लायर है, एक रिसिपिएंट है, इसके ऊपर जीएसटी लगाए या ना लगाए ये डिस्कशन चालू है। जीएसटी लगाने के लिए सप्लाई होना जरूरी है। ओके, सेक्शन 7 के हिसाब से ओके जीएसटी लगाने के लिए सप्लाई होना जरूरी है, और सप्लाई गुड्स का हो या सर्विस का हो, ये फॉर कंसिडरेशन होना जरूरी है। सेवन वन ए में इसमें कंसिडरेशन होना जरूरी है। ओके, अगर आपके एक्टिविटी में कंसिडरेशन होगा तो जीएसटी आएगा। इसका मतलब जोर से बोलो, इसका मतलब जोर से बोलो, फ्री एक्टिविटी पे जीएसटी नहीं आता है। एकदम पूरे जोर से, पूरे एनर्जी के साथ, फ्री एक्टिविटी पे जीएसटी नहीं आता है।
पहले बोलो जोर से, फिर इसके एक्सेप्शन आएंगे, इसके एक्सेप्शन आएंगे, पहले जोर से बोलो। ओके, <clears throat> फ्री एक्टिविटी पे जीएसटी नहीं आता है। अगर मैं यहाँ जैसे हमारे क्लास में बैच में कोई अगर किसको फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, मैंने फ्री क्लासेस दिए हो गए, तो उस पर मैं जीएसटी नहीं पे करूंगा, जिसने कंसिडरेशन लिया है उस पर ही जीएसटी पे करूंगा। तो आपका सप्लाई, ओके, आप एक्टिविटी कर रहे हो जिसके अगेंस्ट में आपको कंसिडरेशन आ रहा है, जिसके अगेंस्ट में आपको कंसिडरेशन आ रहा है तो उस पर ही जीएसटी आएगा। बोला जोर से बोला आपने कि फ्री एक्टिविटी, पहला थॉट इतना दिमाग में घुसना चाहिए, इतना दिमाग में घुसना चाहिए सीधा कि फ्री एक्टिविटी पे जीएसटी नहीं आएगा, कंसिडरेशन होगा तो ही जीएसटी आएगा। आई होप यू अंडरस्टूड। ठीक है, किसी ने फ्री, ओके, कोई स्कीम में गवर्नमेंट ने फ्री आपको घर कंस्ट्रक्ट करके दिए, मैंने ट्रेनिंग सर्विस फ्री दिया, किसी ने आर्किटेक्ट सर्विस फ्री दिया, फ्री एक्टिविटी पे जीएसटी नहीं आता है। डन। ओके, अब देखो यहाँ पे कंसिडरेशन होना जरूरी है। फिर सर एक सवाल आता है कि सर हमने सप्लाई किया, सप्लाई ऑफ गुड्स किया, ओके, सप्लाई ऑफ सर्विस किया, ओके, और ये कंसिडरेशन हमें आ रहा है, तो सर क्या कंसिडरेशन मनी में आना चाहिए? नहीं बेटा, ओके, मनी में नहीं, किसी भी फॉर्म में कंसिडरेशन आए तो जीएसटी आएगा, बस कंसिडरेशन होना चाहिए। सर कंसिडरेशन की डेफिनेशन क्या है? ओके, जीएसटी लॉ में यस डेफिनेटली कंसिडरेशन की डेफिनेशन अब हम देखना है। ओके, मीनिंग ऑफ कंसिडरेशन ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि कंसिडरेशन होगा तो ही बेसिकली जीएसटी आता है। इसको मैं अगर सिंपल वर्ड में लिया जाए, ओके, तो यहां मैं इसको दो पार्ट में डिवाइड करता हूं, payment for supply and monetary value of action, payment of supply and monetary value of action. Okay, हमें आ, उसमें को दो क्लॉज मिलेंगे, ए और बी। ओके, टाइटल से ज्यादा कंटेंट पे जाना। ओके, टाइटल सिर्फ रेफरेंस पर्पस के लिए होते हैं, कंटेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। Consideration includes any payment made, कोई भी पेमेंट आपको मिल रहा है और to be made whether in money और अदरवाइज। भाई साहब इसको बादल करना, मनी और अदरवाइज उन्होंने क्लियर कर दिया। आपने जो गुड्स दिया, आपने जो सर्विस दी, उसके अगेंस्ट में आपको जो कंसिडरेशन आया, ओके, वो कंसिडरेशन मनी में आए या अदरवाइज आए, अदरवाइज मतलब काइंड में आए, मनी में आए या काइंड में आए, ओके, वो सप्लाई माना जाएगा। अब जैसा मेरे पास एक केस आया था, एक आर्किटेक्ट ने, यहाँ पे ध्यान से सुनना, एक आर्किटेक्ट ने कंस्ट्रक्शन करके दिया बिल्डर को, और बिल्डर फाइनेंशियल क्राइसिस में चले गया, आर्किटेक्ट फीस थी, नो डाउट सर्विस प्रोवाइड कर दिया आर्किटेक्ट ने, लेकिन अब वो आर्किटेक्ट सर्विस के अगेंस्ट में कंसिडरेशन मनी में मिलना था, लेकिन बिल्डर फाइनेंशियल क्राइसिस में चले गया। बिल्डर ने कहा सर मैं मनी में नहीं, आपको एक फ्लैट दे देता हूँ। ओके, तो जो सप्लाई हुआ क्या आर्किटेक्चर सर्विस, उसके अगेंस्ट में मनी में आए या किसी भी फॉर्म में आए, फ्लैट में आ जाए, ओके, तो जहां तक फ्लैट जो है वो भी कंसिडरेशन माना जाएगा। सर आपने तो बोला इमूवेबल प्रॉपर्टी पे जीएसटी नहीं आता है, भाई साहब मैं फ्लैट पे जीएसटी थोड़ी लगा रहा हूं, मैं यहाँ पे आर्किटेक्ट सर्विस पे जीएसटी लगा रहा हूं, और आर्किटेक्ट सर्विस का कंसिडरेशन किस में भी आए, फिर वो मूवेबल में आए, इमूवेबल में आए, काइंड में आए, मनी में आए, किस में भी आए। ओके, तो कंसिडरेशन मिला ना, कंसिडरेशन मिला तो वो केस में जीएसटी आएगा।
In connection with, in response to और फॉर इंड्यूसमेंट ऑफ सप्लाई। ओके, आपने जो सप्लाई किया गुड्स और सर्विस का, उसके कनेक्शन में आपको कंसिडरेशन आया, उसके रिस्पॉन्स में कंसिडरेशन आया, या ओके इंड्यूसमेंट, ओके वो इंड्यूस करने के लिए कंसिडरेशन आया। सर ये इंड्यूसमेंट क्या होता है, आगे एग्जांपल लूंगा, दो मिनट के लिए रुक जाना। ओके, तो इंड्यूसमेंट वो अगर होगा तो, और उसका आपको कंसिडरेशन मनी में मिला होगा या अदरवाइज कंसिडरेशन मिला होगा, तो वो सिचुएशन में जहां तक है यस वो सप्लाई माना जाएगा। एक तो ये है पेमेंट से रिलेटेड कि आप मुझे कंसिडरेशन में मनी दे रहे हो या अदरवाइज दे रहे हो। कभी कभी मोनेटरी वैल्यू ऑफ एक्शन लेनी पड़ती है, कभी कभी आप मनी में भी नहीं दे रहे हो और काइंड में भी नहीं दे रहे हो, कुछ एक्शन में दे रहे हो। अरे भाई साहब ये एक्शन में क्या दे रहे हो, ओके लेता हूँ। Consideration also cover monetary value of any act, any act or forbearance related to, response to or inducement of supply of goods or services. भाई सर ये क्या होता है कि भाई हमें जो कंसिडरेशन मिला किसी एक्ट में, ओके कंसिडरेशन मिला एक्ट और फॉरबियरेंस मिला, और in related to response to और for inducement of supply of goods और सर्विस। ओके ये क्या है बताता हूँ। ओके एक स्टोरी मेरी लेता हूँ और ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। <clears throat> स्टोरी ऐसी है यहाँ पे कि टू थाउजेंड सेवन में, और ये स्टोरी हर बैच में मैं पढ़ाता हूँ, अगर आपने इंटर मेरे से किया होगा तो डेफिनेटली आपने सुनी होगी। ओके हर बैच में मैं पढ़ाता हूँ। टू थाउजेंड सेवन में मेरी शादी हुई। अब फालतू टाइम पास मत करना, ओके पहले सुन लो। My wife is interior decorator और <clears throat> मेरा नाम विशाल है और मेरे वाइफ का नाम ईशा है। तो इशू ये है, <laughs> वो मुझे विशु कहती है, मैं इशू कहता हूँ, <laughs> ठीक है। अब आ, ये अब ना क्लास में टाइम पास मत करना, इशू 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 करके। इशू क्या था आपको बताता हूँ। <laughs> चलिए टू थाउजेंड सेवन की बात है, वो इंटीरियर डेकोरेटर थी, शादी होके आई, दो तीन महीने हुए। फिर उसने कहा कि विशाल मुझे यहाँ पे <clears throat> प्रैक्टिस स्टार्ट करना है पुणे में, और आ, मैंने कहा ठीक है यहाँ पे हम प्रैक्टिस स्टार्ट करेंगे। पर कैसे स्टार्ट करें, क्योंकि मैं भी नया नया था पुणे में, नए नए क्लासेस चालू किए थे, कुछ नए फ्रेंड्स बने थे। टू थाउजेंड फोर फाइव में मैंने क्लास चालू किए थे। तो अब क्या हुआ कि यहाँ पे एक मिनट, हाँ एक मिनट, वाइफ का नाम लेते फैन वैन सब बंद हो गए, एसी बंद हो गए। <laughs> ठीक है, तो हुआ क्या, मैंने कहा बिल्कुल स्टार्ट करते। तीन दिन बाद मेरा एक फ्रेंड था जो हम साथ में पढ़ते थे और वो बॉम्बे में जॉब कर रहा था। तो उसका कॉल आया कि विशाल मेरी अभी ट्रांसफ़र जो है पुणे हो रही है और मैंने पुणे में थ्री बी एच के फ्लैट ख़रीदा। मैंने कहा वेरी गुड, कांग्रेट्स, क्या बात है, बढ़िया यार। और उसका उसने कहा इंटीरियर करवाना है, तो कोई इंटीरियर डेकोरेटर आपके पहचान का है? तो मैंने कहा अरे भाई साहब तेरी भाभी इंटीरियर डेकोरेटर है। अच्छा भाभी इंटीरियर डेकोरेटर है, अरे बहुत बढ़िया, ओके फिर तो घर की बात है। मैंने कहा हाँ घर की बात है, देख भाई, भाई प्रोफेशनल बेसिस पे फीस लगेगी। ओके चलो what ever it में भी। तो उसने कहा बिल्कुल बिल्कुल आ, मैं अपना आइडिया कॉन्सेप्ट भाभी के साथ डिस्कस कर लेता हूँ और भाभी को कहे कि डिज़ाइन मुझे प्रोवाइड कर दे। मैंने कहा कि यस डिज़ाइन मैं कहता हूँ कि डिज़ाइन तुमको प्रोवाइड कर देंगे। तीन दिन बाद उसने जो कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन किया, डिज़ाइन प्रोवाइड किया, उसको बहुत पसंद आई डिज़ाइन। उसने कहा कि यार विशाल मुझे भाभी से ही करवाना है, जो भी फीस होगी मैं पे करने के लिए रेडी हूँ। मैंने कहा फ़ीस का क्या ले रहा है, मैंने मजाक किया था यार। उसने कहा नहीं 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 फ़ीस जो भी होगी ओके वो मैं देने को रेडी हूँ। अब <clears throat> उसने एक कंडीशन रखी और कंडीशन ये रखी कि विशाल ये जो मुझे फ्लैट कंप्लीट करना है, ये फ्लैट मुझे तीन महीने के अंदर इसका इंटीरियर कंप्लीट करना है, क्योंकि मुझे तीन महीने में शिफ्ट होना है और अपने ही फ्लैट में शिफ्ट होना है और टर्न की प्रोजेक्ट है। टर्न की प्रोजेक्ट मतलब आ, मुझे इस तरह से चाहिए कि मटेरियल भी इंटीरियर डेकोरेटर लाए, सर्विस भी वो दे, कारपेंटर भी उसका हो। मेरे पास इतना टाइम ही नहीं कि मैं बॉम्बे से बार बार आ सकूँ। मैं सिर्फ की टर्न करूँगा, project should ready to use, material भी तुम्हारा, सर्विस भी तुम्हारी, सब तुम्हारी। मैंने कहा कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं तुझे बता दूंगा, या मटेरियल सिलेक्शन वगैरह सब मेरी वाइफ कर लेगी और उसको उसमें कोई दिक्कत नहीं जाएगी। उसके बाद में क्या हुआ, उसके बाद में यहाँ पे मैं अपने वाइफ के पास गया और मैंने कहा कि यार वो काम है, छोड़ना नहीं है, हम स्टार्ट मिल रहा है, स्टार्ट मिल रहा है, बट एक इंपॉर्टेंट बात है कि उसको तीन महीने में कंप्लीट करना है। तो रेडी है तीन महीने में कंप्लीट करने के लिए? हमें कारपेंटर टीम बनानी पड़ेगी, हमें मतलब मैं तो बिजी हूँ क्लास में, तुझे कारपेंटर टीम बनानी पड़ेगी, उसके बाद में तुझे यहाँ पे सारा कुछ तीन महीने के अंदर करना पड़ेगा, बड़ा प्रोजेक्ट है। उसने वो चैलेंज लिया कि ठीक है, पर इस चैलेंज में मोस्ट इंपॉर्टेंट बात ये थी कि दिन रात अगर कारपेंटर वहाँ वर्क करे तो ही ये कंप्लीट हो पाएगा। काम चालू हो गया, पाँच छः दिन जो है दिन रात कारपेंटर वहाँ काम कर रहे हैं, लेकिन उस सोसाइटी में जो इस फ्लैट का नेबर था उसने सोसाइटी में ऑब्जेक्शन डाल दिया। उसने सोसाइटी में ऑब्जेक्शन ये डाल दिया कि यहाँ पे नहीं, ये ये क्या है यार, ये दिन रात काम कर रही है, हमें डिस्टर्ब हो रहा है, ओके हम सो नहीं पाते हैं। तो उसने ऑब्जेक्शन डाल दिया कि ऐसे दिन रात काम नहीं चलेगा, और उसने टाइमिंग दे दिया कि सुबह नौ बजे चालू होगा, दोपहर को दो बजे तक, दो से चार सोने का टाइम रहेगा, चार से चालू होगा ओके शाम को सात बजे तक, बस इतना ही काम हो पाएगा। वो आई घर पे परेशान थी, मैं क्लास से गया, मैंने कहा क्या हुआ जानू? ओके चलते रहता है, जब नई नई शादी होती है तो ऐसे जानू वगैरह चलते रहते हैं, अब नहीं होते ऐसा, अब तो इधर आ ऐसा चालू होता है। <laughs> अब जहाँ तक देखा जाए <laughs> मैंने हुआ क्या क्या हुआ जानो? तो उसने कहा विशाल विशु ये ये प्रॉब्लम है, ओके वो नेबर ने ऑब्जेक्शन ले लिया है। मैंने कहा ठीक है, डर मत, मैं हूँ ना, मैं चलता हूँ तेरे साथ। ओके, हम दोनों जो है यहाँ वहाँ गए नेबर के पास। मैंने अपना इंट्रोडक्शन दिया कि मैं सब चार्टेड अकाउंटेंट ये है, ओके, और उसने इंट्रोडक्शन दिया। उसने चलो वो हॉस्पिटलिटी हॉस्पिटैलिटी बताई, उसने आ, बुलाया, घर में बैठाया। हमने कहा सर आपको दिक्कत क्या है, प्रॉब्लम क्या है, आपने सोसाइटी में ऑब्जेक्शन क्यों लिया है? उसने कहा कि सोसाइटी में ऑब्जेक्शन बस मैंने इसलिए लिया है कि मुझे परेशानी हो रही है, सीधी बात है, और ये जेन्युइन प्रॉब्लम है मेरे, ओके यहाँ पे नींद नहीं हो पाती है हमारी। तो मैंने कहा सर कुछ दिन एडजस्ट कर लीजिए, एक महीना, तब तक सारे काम हो जाएंगे, बाकी हम पूरी कोशिश करेंगे, मेन मेन काम कर लेते हैं। उन्होंने कहा नहीं सर, नहीं पॉसिबल है एडजस्ट करना। फिर मैंने सीधा सीधा एक ऑफर दे दिया उनको, सीए हूँ बाय नेचर, ऑफर दे दिया कि सर देखो आपके हॉल का भी इंटीरियर नहीं हुआ है। उन्होंने कहा हाँ इंटीरियर नहीं हुआ है हॉल का। तो मैंने कहा एक काम करते हैं कि आपके हॉल का जो है इंटीरियर हम करवा लेते हैं, अच्छा लगेगा आपका भी हॉल। उसके मन में एक लड्डू फूटा, उसने कहा आप कैसे करवाओगे, मैं इसके लिए अभी खर्चा करने को रेडी नहीं हूँ। मैंने कहा पैसा आपसे किसने मांगा है, ओके आप सिर्फ मटेरियल ला के देना, वो भी हम बल्क में लाएंगे तो उसमें आपकी कॉस्ट एडजस्ट कर लेंगे, ओके कम से कम प्राइस में लाएंगे, लेबर हमारा, इंटीरियर हमारा, और बहुत सुंदर इंटीरियर आपका करके देंगे और पूरा डिजाइनिंग करके देंगे। उसने वो थोड़ा रिलैक्स हुआ, तो उसने पूछा मुझे क्या करना पड़ेगा? देखो काम में काम हो जाएगा, आपका भी हो जाएगा, क्योंकि आज आप परेशान करोगे, कल आप काम करवाओगे तो हम परेशान करेंगे, तो काम में काम कर लेते हैं। ओके, तो उसने कहा ठीक है। तो मैंने कहा, उसने कहा मुझे क्या करना पड़ेगा? हम आपको इंटीरियर और कारपेंटर सर्विस फ्री देंगे, इंटीरियर और कारपेंटर सर्विस फ्री देंगे। आपको क्या करना पड़ेगा, जो सोसाइटी में आपने ऑब्जेक्शन उठाया है फॉरबिरेंस कर दो उसको, छोड़ दो उसको। आपको एक एक्ट करना पड़ेगा और वो एक्शन होगी, मुझे पैसा मनी में नहीं चाहिए, कसम खाता हूं मुझे मनी नहीं चाहिए, पाप है मनी तो, ओके मुझे अदर भी नहीं चाहिए, तो फिर क्या चाहिए? <laughs> ओके आपने जो ऑब्जेक्शन उठाया है ओके उसको फॉरबिरेंस कर लो बस, ओके इतना ही चाहिए आपसे, और क्या, और तो कुछ नहीं चाहिए आपसे। ओके वो मान गया कि ठीक है मैं ऑब्जेक्शन उठा लेता हूँ। उसको हमारे तरफ से, अब हम फ्रेंड की बात नहीं कर रहे, नेबर की बात कर रहे हैं, उस नेबर को मेरे हमारे तरफ से ये सर्विस फ्री गई। कौन सी सर्विस फ्री गई? Okay architecture and carpentry service. दिखने में तो फ्री है बेटा, सुनो, दिखने में तो फ्री है, लेकिन क्या रियल सेंस में वो फ्री है कि कुछ मिला है? कुछ मिला है, और वो है फॉरबिरेंस। उसने ऑब्जेक्शन विड्रॉ कर लिया, फॉरबिरेंस। यहाँ लॉ बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, और यहाँ ये कहता है कि अगर ओके यहाँ पे किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में मनी नहीं होगा या काइंड नहीं होगे, पर कुछ ऐसे एक्ट होगे या फॉरबिरेंस होगे जो आपको मिले हैं against your supply of goods, against your supply of services.
Okay, against supply of goods और अगेंस्ट सप्लाई ऑफ सर्विसेज, तो भाई साहब ओके उसकी भी मॉनेटरी वैल्यू, उसकी भी मॉनेटरी वैल्यू कंसिडरेशन में मानी जाएगी और वो भी कंसिडरेशन माना जाएगा। सर बट आपने तो चिल्ला के कहा था फ्री पे जीएसटी नहीं आता है, फ्री पे जीएसटी नहीं आता है, ये तो फ्री है सर, ये तो फ्री है। ओके तो फ्री है तो उस पे जीएसटी क्यों नहीं आता है? ये तो फ्री है तो जीएसटी क्यों नहीं है, उस पे जीएसटी क्यों ला रहे फ्री पे? भाई साहब ये कहने के लिए फ्री है, भाई साहब ये कहने के लिए फ्री है, चेहरा क्या देखते हो, दिल में उतर के देखो ना, लिव द कॉर्पोरेट विल, उसका दिल देखो, चेहरा मत देखो, दिल देखो। और उसका दिल क्लियर कहता है कि कंसिडरेशन है, कुछ तो है दया, कुछ तो गड़बड़ है दया। अरे समझा कि नहीं समझा? तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक है फॉरबीरेंस अगर होगा, ओके सर कोई प्रैक्टिकल एग्जांपल, ये तो आपने अपना एग्जांपल दिया, स्टोरी अच्छी लगी, मजा आ गया, मजा आ गया, एमजेड एमजेड एमजेड, लेकिन सर कोई प्रैक्टिकल एग्जांपल है ना बेटा? मैंने दो केसेस हैंडल किए ऐसी प्रैक्टिकल एग्जांपल। अगर मैं प्रैक्टिकली देखा जाऊँ तो यहाँ पे <clears throat> आ, दो, एक बिल्डर था, बिल्डर में ओके स्लम रिहेबिलिटेशन में ओके जो वहाँ झोपड़पट्टी थी, झोपड़पट्टी को उसने बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करके दी, कंस्ट्रक्शन सर्विस है। उसने कहा देखो ये मैं आपको कंस्ट्रक्ट करके दे रहा हूँ एक जगह बिल्डिंग, आप वहाँ रहने चले जाओ, ओके फ्री दूंगा, आपको कोई चार्जेस नहीं लगाऊंगा। दिखने में फ्री है बेटा, पर ये रियल सेंस में फ्री नहीं है। नोटिस आया था डिपार्टमेंट का, ओके रियल सेंस में फ्री नहीं है। जो उसने कंस्ट्रक्शन सर्विस दी उसका कंसिडरेशन उसको मिला कि जो झोपड़पट्टी वाले हैं, स्लम रिहेबिलिटेशन है, उसमें उन्होंने जो है अपने राइट्स छोड़े उनके लैंड के, ओके जहाँ पे उनका ऑक्यूपेंसी था और राइट छोड़े, वो कंसिडरेशन है। जीएसटी का नोटिस आया था भाई, ओके पचपन करोड़ का नोटिस था कि तुमने इस पे जीएसटी नहीं दिया बिल्डर ने, बिल्डर को लगा ये फ्री है, भाई साहब ये फ्री नहीं है, कंसिडरेशन उसमें इन्वॉल्व था, उस पर भी जीएसटी आता है, ओके उस पर भी जीएसटी आता है। आई होप आपको ये कंस्ट्रक्शन वाला एग्जांपल समझा होगा। तो ऐसे कोई भी कॉन्ट्रैक्ट ले लो, कॉन्सेप्ट को समझो बेटा, बेसिक सोल को पकड़ो, आत्मा को पकड़ो, हम कहीं पे भी इसको ओके अप्लाई कर सकते हैं। आत्मा ये है कि वो फ्री फ्री होना चाहिए, उसमें ना मनी होना चाहिए, ओके वन, उसमें ना मनी होना चाहिए, सेकंड उसमें अदरवाइज भी नहीं होना चाहिए, और उसमें कोई ऐसी एक्शन या एक्ट या फॉरबिरेंस नहीं होना चाहिए कि जो आपको फायदा दिलवा सके, जो आपको फायदा दिलवा सके। अगर वो, अगर ये चारों चीजें नहीं है तो फिर वो फ्री माना जाएगा, फिर जीएसटी नहीं आएगा। पर ये चारों में से कोई भी चीज होगी तो फिर जीएसटी आ जाएगा। आई होप आपको समझा होगा। ओके समझा कि नहीं समझा? समझा होगा तो ए बी टाइप करो। ओके समझा होगा तो ए बी टाइप करो। उसके बाद में payment by, whether payment made by recipient और एनी अदर पर्सन। सर क्या ये जरूरी है कि कंसिडरेशन रिसिपिएंट से आना चाहिए? नहीं, आपका consideration in connection with recipient से आया या in response to third party से आया। सर ओके थर्ड पार्टी से आया का मतलब क्या? ओके चलो एग्जांपल लेता हूं। ओके आप एग्जांपल देता हूं, ये एग्जांपल डेफिनेटली आपको हेल्प करेगा। जो थर्ड पार्टी से भी आया हो, जैसे आप कोई कार खरीदते हो या आप कोई बाइक खरीदते हो, कार और बाइक में आपको एक साल की फ्री सर्विस मिलती है, और सच बताओ तो ये नाम के लिए फ्री है, रियल सेंस में उस पर जीएसटी आता है। जैसे आपको थ्री सर्विसिंग फ्री की, मैं डीलर हूँ, ओके, और मैं मेरे ऑथराइज सर्विस सेंटर है और मैं आपको फ्री सर्विस के कूपन दे रहा हूँ, ओके, आप कहोगे सर ये तो फ्री सर्विस के कूपन है, इसके ऊपर तो जीएसटी नहीं आता है। रियल सेंस में इसके ऊपर जीएसटी आता है, क्यों? क्योंकि आपके लिए वो फ्री है, लेकिन उसका जो कूपन है वो जाता है कंपनी को, डीलर को, मैन्युफैक्चरर को, मारुति उद्योग, ओके, आपने मारुति का कार लिया होगा, टाटा या फिर जो भी हुंडई वगैरह, तो उनको जाता है वो कूपन और उनसे पैसा आता है। तो जरूरी नहीं कि जिसको सर्विस दी, जिसको सर्विस दी उसको उससे पैसा आना चाहिए। ओके, अगर आपके सर्विस का पैसा किसी और से आ रहा है तो वो फ्री नहीं माना जाएगा। ओके, वो फ्री नहीं माना जाएगा। आई होप, ओके, यहाँ पे ये जो है <clears throat> कंसिडरेशन आपसे आया किसी और से आया। एक सवाल आपका आ सकता है कि कंपनी में जो सीएसआर एक्टिविटी होती है वो सीएसआर एक्टिविटी पे जीएसटी आता है क्या? नहीं, वो टोटली फ्री है, क्योंकि उसका कंसिडरेशन किसके आ रहा है? नहीं नहीं, जनरल कंसिडरेशन, चैरिटेबल कंसिडरेशन, ये जनरल हुआ। ओके, ये इसको हम ये नहीं बोलेंगे। ओके, मैं एक केस स्टडी आगे लूंगा सप्लाई फॉर कंसिडरेशन, वो सर्कुलर बड़ा इंपॉर्टेंट है, उसमें सीएसआर एक्टिविटी पर थोड़ा और क्लैरिटी आएगी, अभी रुक जाना। ओके, रुक जाना, एक बहुत अच्छा क्लैरिफिकेशन आ, आ गया सप्लाई फॉर कंसिडरेशन। ओके, तो वो केस में आपको सीएसआर एक्टिविटी का क्लियर हो जाएगा अगर आपके दिमाग में सीएसआर का क्वेश्चन आया होगा। वापस आते हैं, तो पेमेंट आपसे आए या किसी थर्ड पर्सन से भी आए, in response to your supply, in connection with your supply, तो <clears throat> जहां तक है वो भी कंसीडर एज अ कंसिडरेशन होगा। Next which is very very important, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, एक्सक्लूजन, मतलब कुछ चीजें कंसिडरेशन नहीं मानी जाएगी। Exclusion from consideration, however it does not includes a subsidies provided by central government और स्टेट गवर्नमेंट। हाँ, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट की सब्सिडी आ रही है, पैसा आ रहा है पर गवर्नमेंट से आ रहा है in the form of subsidy, तो वो सिचुएशन में ध्यान सुनिएगा, वो सिचुएशन में यहां पे जो है वो कंसिडरेशन नहीं माना जाएगा। ओके, एग्जाम्पल के तौर पे थोड़ा हम यहां लेते हैं कि आपका फर्टिलाइजर का फैक्ट्री है, आपका फर्टिलाइजर का फैक्ट्री है, डन। अब ये जो आपका फर्टिलाइजर का फैक्ट्री है, आप गुड्स बना रहे हो, फर्टिलाइजर्स बना रहे हो, और आप ये फार्मर को दे रहे हो, आप ये फार्मर को दे रहे हो, ठीक है। और इसके लिए जो आप फर्टिलाइजर फार्मर को दे रहे हो, जिसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट की या स्टेट गवर्नमेंट की सब्सिडी है, और सेंट्रल गवर्नमेंट से हंड्रेड परसेंट आपको पैसा मिल रहा है, फार्मर को आप फ्री दे रहे हो, ओके, फार्मर को फ्री दे रहे हो, और सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट को आपको हंड्रेड परसेंट सब्सिडी मिल रही है, सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट से आपको हंड्रेड परसेंट सब्सिडी मिल रही है। तो अब सवाल क्या हो जाता है, सवाल ये हो जाता है कि पैसा तो आपको मिल रहा है, यस पैसा मिल रहा है, मनी मिल रहा है, पर गवर्नमेंट से मिल रहा है, तो क्या ये कंसिडरेशन माना जाएगा? नहीं, ये कंसिडरेशन नहीं माना जाएगा। और ये जो आपने फर्टिलाइजर सप्लाई की है, नो जीएसटी, इसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा, क्योंकि गवर्नमेंट सब्सिडी ये कंसिडरेशन नहीं मानी जाएगी, इसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। एग्जाम्पल को थोड़ा चेंज करते हैं।
एग्जाम्पल को ऐसा लेते हैं, ओके, यहाँ पे और एग्जाम्पल को यहाँ पे टाइटल देता हूँ subsidy by government, subsidy by government. Okay, आपने फर्टिलाइजर बनाया और ये फर्टिलाइजर सेल किया, सेल किया, जिसको फार्मर से आपने प्राइस ली सेवेंटी रुपीज, ओके, हंड्रेड एमआरपी उसकी, ओके, समझ लो प्राइस हंड्रेड है, फार्मर से सेवेंटी लिया <coughs> और गवर्नमेंट से सब्सिडी आया और सब्सिडी गवर्नमेंट से आपको थर्टी रुपीज आया। ओके, गवर्नमेंट से सब्सिडी थर्टी रुपीज आया, तो मुझे बताओ जीएसटी कितने पे आएगा, क्योंकि आपको मिल रहा है हंड्रेड है पर सेवेंटी फार्मर से मिल रहा है और थर्टी सब्सिडी गवर्नमेंट से मिल रहा है, तो बताओ आपके ऊपर फटाफट आंसर दो। ओके, जीएसटी कितने पे आएगा? तो जीएसटी बेटा यहाँ पे ओके ये जो थर्टी है not a consideration, not a consideration, ये कंसिडरेशन नहीं माना जाएगा। तो आपके ऊपर जो जीएसटी आएगा वो सेवेंटी पे आएगा। So GST is payable, GST is payable only on value, only on value that is rupees seventy. Seventy rupees पे ही आपको जीएसटी पे करना पड़ेगा। आई होप आपको बहुत क्लियरली और यहाँ ये चीज़ समझ में आई होगी कि जो सब्सिडी गवर्नमेंट से आती है वो सब्सिडी ओके कंसिडरेशन का पार्ट नहीं मानी जाएगी, कंसिडरेशन का पार्ट नहीं मानी जाएगी। आई होप ओके समझा होगा। Second, second a deposit provided concerning a supply of goods or service, underline deposit concerning supply of goods or service is not a considered as payment for such supply unless, unless को अंडरलाइन करना, supplier utilize deposit as a consideration for specified supply. Okay, अब देखो ये डिपॉजिट का एक एग्जांपल लेता हूँ। मैंने अपना घर रेंट पे दिया, ओके, या मेरा कमर्शियल प्लेस ऑफिस है रेंट पे दिया। रेंट पे देना ये सर्विस है और रेंट पे देना सर्विस है, पर एग्रीमेंट ऐसा हुआ कि आपको पाँच महीने का डिपॉजिट देना है। मेरा कमर्शियल ऑफिस का रेंट है एक लाख, तो आपने मुझे ओके रेंट का डिपॉजिट दिया और वो डिपॉजिट दिया यहाँ पे पाँच लाख रुपए, ओके, और आपने रेंट दिया एडवांस में वन मंथ का, ओके, क्योंकि रेंट एडवांस में ले लिया मैंने, वन लाख वन मंथ का रेंट हुआ, तो पहला डिपॉजिट हुआ और ये वन, वन लाख रेंट हुआ। अब नो डाउट मैंने आपको बिलिंग दे दिया, बिलिंग में लिख दिया कि एक लाख पाँच लाख का डिपॉजिट है और रेंट एक लाख है। अब जो टोटल छः लाख है, ओके, टोटल छः लाख हुई और मुझे जीएसटी लगाना है। आप बताओ जीएसटी एटीन परसेंट से मुझे लगाना है, जीएसटी कितने पे लगाऊँ? ओके, जीएसटी भी कितने पे लगाऊँ? टोटल सिक्स लैक्स पे लगाऊँ या फिर मैं ओनली वन लाख पे लगाऊँ, बताओ। तो जीएसटी जो आएगा ओनली रुपीज वन लाख पे आएगा बेटा। क्यों? क्योंकि डिपॉजिट ये रिफंडेबल है या नॉन रिफंडेबल भी होगा, क्योंकि उन्होंने कुछ नाम नहीं लिया रिफंडेबल नॉन रिफंडेबल, उन्होंने कहा किसी भी टाइप का डिपॉजिट है तो वो कंसिडरेशन नहीं माना जाएगा, या थोड़ी टैक्स प्लानिंग हो सकती है। अगर आप नॉन रिफंडेबल डिपॉजिट लेते हो कि भाई रिफंड नहीं करोगे, अभी फिलहाल तो यही अंडरस्टैंडिंग है, अभी फिलहाल तो ये अंडरस्टैंडिंग है कि डिपॉजिट के नाम से अगर आपने पैसा लिया, क्यों ना नॉन रिफंडेबल हो, उस पर जीएसटी नहीं आता है, वो कंसिडरेशन नहीं माना जाएगा। मन को मना लो, ये टैक्स प्लानिंग कर सकते हो, ये लैक्यूना है इस एक्ट का।
ओके, तो डिपॉजिट रिफंडेबल हो या नॉन रिफंडेबल हो, नॉन रिफंडेबल हो, ये मन को मना लो, लिख दो वहां पे, डिपॉजिट रिफंडेबल हो या नॉन रिफंडेबल हो, ये मन को मना लो। ओके, वो जो है डिपॉजिट पे जीएसटी नहीं आ रहा है, लोग इसका फायदा ले रहे हैं, लोग इसका फायदा, क्योंकि लोग कह रहे हैं ये कहा लिखा है नॉन रिफंडेबल डिपॉजिट, अमेंडमेंट की जरूरत है यहाँ पे, पर वॉट एवर इट में भी लोग इसका फायदा ले रहे हैं। तो ऐसे सिचुएशन में डिपॉजिट जो है वो तो ट्रांजेक्शन इन मनी है, ओके, वो सप्लाई का पैसा थोड़ी है, वो तो सिक्योरिटी है, तो सिक्योरिटी है, डिपॉजिट लिया जा रहा है, वो सब, वो not considered as a payment for supply, वो यहाँ पे कंसिडरेशन नहीं माना जाएगा unless such deposit adjusted as a consideration. Okay, ख्याल रहे डिपॉजिट नॉन रिफंडेबल हो तो जीएसटी नहीं लगता है, पर अब ऐसा मत करना कि यह प्लानिंग बड़ी इजीली हो सकती है, रीजनेबल बेसिस पे आप डिपॉजिट लेना, पूरा रेंट डिपॉजिट में एडजस्ट कर लोगे तो जीएसटी आएगा ऐसा नहीं है। लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट विल होता है, गो बियॉन्ड द सीन होता है। ओके, और आप अगर ओके डिपॉजिट के नाम से सब रेंट हर महीने में डिपॉजिट लिया डिपॉजिट लिया, भाई साहब लोगों को ऐसे ऐसे फालतू मत समझो, ऑफिसर दो खींच के देगा, ये क्या हर मंथ का डिपॉजिट, एक रीजनेबल ठीक है तूने पहले लिया नॉन रिफंडेबल लिया होगा, ओके, पर हर चीज एडजस्ट नहीं हो सकती है एक। पर मैं आपको कह रहा हूँ कि अगर आप रीजनेबल बेसिस पे जेन्युइन ट्रांजैक्शन में डिपॉजिट ले रहे हो और, और वो जेन्युइन लग रहा है और नॉन रिफंडेबल जेन्युइन लग रहा है तो आपको बेनिफिट मिल सकता है। ये मैं बहुत क्लियरली बोल रहा हूँ, तुम्हारे को तुम्हारे बॉस कुछ भी बोले, ओके, कोई भी दुनिया का दूसरा आदमी कुछ बोल रहा है, यहाँ पे एडवांस रूलिंग है, ओके, बहुत सारा डिस्कशन है, ओके, और अभी ये लैक्यूना है, मान लो अब इसके आगे मैं डिस्कशन नहीं करूंगा रीजनेबल बेसिस पे, नहीं तो हर चीज एडजस्ट करते बैठोगे तो ऑफिसर दो खींच के मारेगा ही आपको। ओके डन। नाउ दूसरी बात आपको ये बता दूं, सिर्फ वन लाख पे जीएसटी आएगा जो रेंट का है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है, अब मुझे ये बताओ कि आपने तीन महीने का रेंट नहीं दिया तो मैं क्या करूंगा? अगर आपने तीन महीने का रेंट नहीं दिया तो वो केस में मैं अपना रेंट तीन महीने का किससे एडजस्ट कर लूंगा? डिपॉजिट से। तो अब लॉ क्या कहता है, अगर फ्यूचर में जो आपके सर्विस का कंसिडरेशन है वो कंसिडरेशन आपने डिपॉजिट से एडजस्ट किया, आपको तीन महीने का रेंट लेना था तीन लाख रुपए, और वो कंसिडरेशन आपने जिस दिन डिपॉजिट से एडजस्ट किया, फिर वो रिफंडेबल हो या नॉन रिफंडेबल हो, ओके, जिस दिन एडजस्ट किया उस दिन जितना एडजस्ट किया वो सप्लाई माना जाएगा। मतलब वो डिपॉजिट का तीन लाख रुपए इधर एडजस्ट हो गया तो ये तीन लाख सप्लाई माना जाएगा। आई होप आपको ये पॉइंट समझा होगा। यस और नो प्लीज बताओ, आपको ये पॉइंट समझा है नहीं समझा? जब डिपॉजिट से एडजस्ट होगा तो वो सप्लाई माना जाएगा, जब आपका डिपॉजिट से रेंट काटा जाएगा तो वो तो सप्लाई का पैसा है। ये समझा कि नहीं समझा प्लीज बताओ। चलो ठीक है, अब इसका एक चार्ट देख लेते हैं, एक मिनट।
चलो ये चार्ट ड्रॉ कर लो, चलो ये चार्ट ड्रॉ कर लो, कंसिडरेशन ड्रॉ करो, ड्रॉ करो, और ड्रॉ करते वक्त पूरा आपका ध्यान होना चाहिए। ड्रॉ करो और ड्रॉ करते वक्त पूरा ध्यान होना चाहिए, लिखते वक्त ही डेफिनेशन लर्न हो जाना चाहिए। और होने के बाद डन लिखो। डन।
हो गया तो बताओ। चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये चार्ट ड्रॉ करना है, स्क्रीनशॉट ले लो। जो ओडीपीडी में देख रहे हैं पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए भाई, तो कंसिडरेशन है क्या? अब आपके दिमाग में सामने क्या होना चाहिए? Consideration clause A clause B, आपको पैसा मनी या अदरवाइज या एक्ट या फॉरबिरेंस, इसकी मॉनेटरी वैल्यू, तो चार चीजें रहती है तो कंसिडरेशन है। अगर ये चारों अब्सेंट है तो फिर फ्री सप्लाई, फिर भगवान भी आ जाए तो जीएसटी नहीं लग सकता। ओके, मनी तो ऑफिसर जब भी कोई फ्री एक्टिविटी होती है तो चार चीजें चेक करता है कि आपने जो गुड्स फ्री दिया या आपने सर्विस फ्री दिया, whatever you supplied goods और services, okay, in respect of, in response to that goods और सर्विसेज, वो चेक करेगा मनी मिला क्या। फिर मनी के डेफिनेशन में जो भी मिला होगा, कोई भी legal tender, instrument, promissory note, bill of exchange, या कुछ अदरवाइज काइंड में मिला क्या, या फिर यहाँ पे कोई एक्ट एक्शन में मिला क्या, या कोई फॉरबिरेंस मिला क्या, ओके, कुछ, कुछ तो बेनिफिट हुआ क्या, कुछ छोड़ने का बेनिफिट वगैरह। अगर ये कुछ नहीं होगा तो फिर वो मानेगा कि ये फ्री सप्लाई है। ओके, और ये फ्री सप्लाई होगा, okay, in response to, in relation to, for inducement of your supply, okay, तो ऐसे केस में उस पर जीएसटी नहीं आएगा। लेकिन ओके, वो जो पेमेंट हो रिसिपिएंट से आए या थर्ड पार्टी से आए, ख्याल रहे सब्सिडी अगर गवर्नमेंट की होगी ओनली तो एक्सक्लूड होगा। सर अगर हमें सब्सिडी मिल रही है प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन की तो वो ऐड होगी, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन की ऐड होगी, किसकी एक्सक्लूड होगी? गवर्नमेंट की एक्सक्लूड होगी। और deposit okay for payment of supply exclude होगा। फिर वहां लिखना हो तो लिख सकते हो डिपॉजिट रिफंडेबल हो या नॉन रिफंडेबल हो, लेकिन अगर वो एडजस्ट हो गया अगेंस्ट द कंसिडरेशन, यानी आपके रेंट के अगेंस्ट में एडजस्ट हो गया या आपके सर्विस के अगेंस्ट में एडजस्ट हो गया या आपके गुड्स के अगेंस्ट में एडजस्ट हो गया पेमेंट में, तो जिस दिन एडजस्ट हुआ उस दिन वो सप्लाई माना जाएगा। चलिए दोस्तों, तो ये हमने कॉन्सेप्ट देखा था कंसिडरेशन का। ओके, यहाँ पे अब कुछ बात पे हम डिस्कशन करते हैं।
चलिए एक वर्ड इसमें यूज किया है in respect of, in response to supply. ये अब ठीक है लीगल जॉर्गन्स है। इन शॉर्ट आपने जो सप्लाई किया उससे रिलेटेड पैसा मिला या उसके रिस्पॉन्स, इसके रिस्पॉन्स में थर्ड पार्टी से मिला। जैसे मैंने मारुति का, अ, अ, एग्जाम्पल लिया, तो आपने जो सप्लाई किया उसके रिस्पॉन्स में किसी और ने मुझे पैसा दिया, किसी और ने दिया तो भी आएगा। इंड्यूसमेंट क्या होता है? इंड्यूसमेंट का यहाँ एक एग्जाम्पल दिया है, ये एग्जाम्पल से इंड्यूसमेंट में समझाना चाहूँगा। Okay, a restaurant offered free meal to driver of buses carrying passenger as an inducement to bring potential customer to his business premise. Since the meal was not given to driver of empty buses, there is a direct link between the act of bringing passenger to food outlet and the provision of the free meal. The consideration here is free meal provided. Okay, consideration जो है यहाँ पे फ्री मील जो उसको प्रोवाइड किया जा रहा है। अब देखो बहुत सी बार ओके यहाँ जैसे, uh, consideration here is for the, यहाँ फॉरवर्ड डालना, for the free meal provided. Okay, inducement क्या किया जाता है? इंड्यूस मतलब आपको के लिए कुछ ऐसा किया जा रहा है कि जिसकी वजह से आप टेम्प्ट हो रहे हो, प्रमोट कर रहे हो करने के लिए इंड्यूस किया जा रहा है, टेम्प्ट किया जा रहा है आपको। ओके, तो अब ये क्या होता है, जैसे, आ, अभी आपने बहुत सी बार हाईवे पे देखा होगा, let's take example Pune Mumbai highway. Pune Mumbai highway पे ओके बहुत से प्राइवेट बस ऑपरेटर है, तो बहुत से रेस्टोरेंट वाले इनके साथ कॉन्ट्रैक्ट करते हैं कि भाई देख ड्राइवर के साथ कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, तू मेरे रेस्टोरेंट पे रुक, तू मेरे अगर रेस्टोरेंट पे देख रोकेगा तो, अ, जो तेरे पैसेंजर्स है, कस्टमर्स है, वो रेस्टोरेंट पे रुकेंगे, तो मैं तुझे फ्री खाना दूँगा, हाँ खाना तेरा फ्री रहेगा प्रोवाइडेड दैट तू बस रुक। अब कहने के लिए फ्री है, पर इसने इंड्यूस किया कुछ करने के लिए, इसने इंड्यूस किया कुछ करने के लिए। तो भाई साहब ओके अगर इंड्यूस में कुछ एक्शन करके मिल रही है, क्या इंड्यूस में एक्शन करके दे कि मैं तुझे यहाँ पे फूड फ्री दूँगा, तू पैसेंजर बस रख, बाकी किसी को नहीं देता हूँ, पर तेरी पैसेंजर बस होगी तो तू रोक। उससे फायदा क्या मिलने वाला है ये इंड्यूस करने से? फायदा ये मिलने वाला है कि जो भाई यहाँ पे पैसेंजर रुकेंगे उससे बिजनेस बढ़ेगा। तो ऐसे केस में ये मत समझना कि उसने जो फूड दिया वो फ्री है, भाई साहब वो फूड लिटरल सेंस में फ्री नहीं है। ओके, वो इंड्यूस किया गया जिसके अगेंस्ट में कुछ एक्शन हो रही है, तो वो सप्लाई फॉर कंसिडरेशन माना जाएगा। I hope you understood. Okay, ये एग्जाम्पल इंड्यूसमेंट का दिया। तो इसी तरह से कॉर्पोरेट सेक्टर में किसी भी चीज के लिए इंड्यूस किया गया, ओके, गुड्स दिया गया, भाई मैं तुझे, जैसे मैं यहाँ पे ओके किसी स्टूडेंट को ये कहूँगा कि भाई मैं देख तेरे को ओके फ्री ट्रेनिंग देता हूँ, तू मेरे लिए ये नोट्स में हेल्प कर दे, या तू मेरे लिए ये एक्शन कर दे, या तू मेरा वहाँ ऐड कर दे, तो ये इंड्यूस किया जा रहा है। एग्जाम्पल ले रहा हूँ भाई, मैं ऐसा करता नहीं हूँ, ओके एग्जाम्पल ले रहा हूँ, तो वो इंड्यूसमेंट जो है उसमें अगेंस्ट में एक्शन करके मिल रही है, वो भी सप्लाई माना जाएगा। ठीक है, तो ये था regarding to example of inducement.
ठीक है, free supply very very important. Free supply of goods और service not subject to GST unless it is specifically covered in schedule 1। हाँ, शेड्यूल 1 के अगर कुछ फ्री सप्लाई हो गए, शेड्यूल 1 के फ्री सप्लाई हो गए तो उस पर जीएसटी आएगा, अदरवाइज इंडिया में किसी भी गुड्स या सर्विस के फ्री सप्लाई पे जीएसटी नहीं आएगा। जैसे access to free TV channels, tourism के लिए वेबसाइट है, टूरिज्म इंफॉर्मेशन फ्री है, आपको Instagram फ्री है, आपको Telegram फ्री है, आपको व्हाट्सअप फ्री है। भाई साहब ये सर्विस से आप दुनिया भर की चीज़ें कर रहे हो तभी उस पर जीएसटी नहीं, आपको जीएसटी नहीं। हाँ, Instagram पे जो ऐड का पैसा मिल रहा है, जिससे ऐड का पैसा लिया उसको, उसको जीएसटी है। आप तो फ्री एक्सेस कर रहे हो, फ्री फोटो डाल रहे हो अपना, फ्री डीपी डाल रहे हो अपना, सब कुछ फ्री एक्टिविटी वहां पे कर रहे हो। ओके, तो आपको कोई जीएसटी नहीं लगेगा। फ्री एक्टिविटी और सर्विसेज पे कोई भी जीएसटी नहीं लगेगा, फिर वो गुड्स का हो या सर्विस का हो। That's all. Now next a very important discussion, star करना भाई, इसके ऊपर केस स्टडी आपको आ सकती है। Supply for consideration, okay, very important. हाँ हाँ बिल्कुल सही है, हाँ यहाँ पे चलिए, तो मैंने जैसे कहा फ्री सप्लाई पे जीएसटी नहीं आता है, जिससे मैं भी बहुत सारी फ्री रिवीजन वीडियोस डालता हूँ, chapter by chapter revision, marathon sessions डालता हूँ, question and discussion, Genie book free दे रहा हूँ, ओके, जिसका कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है, तो उस एक्टिविटी पे जीएसटी नहीं आएगा। ये सप्लाई फॉर कंसिडरेशन समझ लो। सेक्शन सेवन वन ए कहता है, देखो थोड़ा थोड़ा कॉम्प्लेक्स डिस्कशन है, लेकिन मानता हूँ क्लास का एंडिंग एंडिंग पार्ट है, लेकिन मैं इतना ही कहूँगा पूरा ध्यान देना, पूरा ध्यान देना, ठीक है। सेक्शन सेवन वन ए क्या कहता है? सेक्शन सेवन वन ए कहता है कि all form, all forms of supply, यहां तक है, all forms of supply, supply हो सकता है गुड्स का हो, हो सकता है सर्विसेज का हो, गुड्स का हो, सर्विसेज का हो, ठीक है। और ये सप्लाई फॉर कंसिडरेशन होना चाहिए। अब ये फॉर का इंपॉर्टेंस समझ लो, फॉर कंसिडरेशन होना चाहिए और in the course of business, in the course of business होना चाहिए। ये सप्लाई फॉर कंसिडरेशन होना चाहिए और ये in the course of business होना चाहिए। भाई साहब ये वर्ड पे हमें ध्यान लाना चाहूँगा, supply for consideration, supply for consideration मतलब, मतलब ये कि कॉज एंड इफेक्ट होने चाहिए। मैं दो वर्ड यूज करने वाला हूं, कॉज एंड इफेक्ट, और you can say contractual reciprocity, Contractual reciprocity, okay, या फिर समथिंग अगेंस्ट समथिंग, तीनों का मतलब एक ही है, something against something, against something, okay. Cause and effect, contractual reciprocity और समथिंग अगेंस्ट समथिंग, तीनों का मतलब एक ही है। सर नहीं समझा, तीनों का मतलब एक ही है और क्या है? ओके, मतलब यह है कि अगर मैंने सप्लाई किया तो उसमें कंसिडरेशन होना चाहिए, या कंसिडरेशन है तो सप्लाई होना चाहिए। कॉज एंड इफेक्ट, ओके, ये कॉन्सेप्ट को समझ लो, ये कॉन्सेप्ट को cause, okay, cause supply, effect consideration, या कंसिडरेशन तो सप्लाई, कंसिडरेशन सप्लाई, दोनों कॉन्ट्रेक्चुअल रेसिप्रोसिटी होनी चाहिए, समथिंग अगेंस्ट समथिंग होना चाहिए। सर डांस अच्छा लगा लेकिन मीनिंग बताओ। मतलब ये है कि अगर मैं सप्लाई कर रहा हूं in the course of business तो कंसिडरेशन हो गया तो ही जीएसटी, या मुझे पैसा मिला है, पैसा मुझे मिला है तो उसके अगेंस्ट में सप्लाई के ऑब्लिगेशन भी होने चाहिए, there should be obligatory situation for supply, तो, तो जीएसटी आएगा। सर थोड़ा उसको और एक्सप्लेन करो। बिल्कुल, अब मैं ये सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन लेता हूं। Donation received by charitable institution for individual donors without quid pro quo, ये तीसरा वर्ड है, और एक वर्ड इसको कहा जाता है क्विड प्रो को। ओके, मतलब क्या, अब थोड़ा समझ लो। एक चैरिटेबल ट्रस्ट है, ठीक है, आ, मेरी चैरिटेबल ट्रस्ट है, आप अपना एग्जांपल लेना तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। मेरी चैरिटेबल ट्रस्ट है और श-, मेरी स्कूल्स है, और स्कूल यहाँ पे बहु-, बहुत सारी स्कूल्स है। आयुष जो है, सुनना, एक, एक नाम लेते हैं आयुष। आयुष जो है, ध्यान से सुनिएगा, मैं आयुष के पास गया, मैंने कहा आयुष मेरी चैरिटेबल ट्रस्ट है, आप प्लीज़ डोनेट कीजिएगा। तो आयुष ने कहा बिल्कुल सर मैं डोनेट कर देता हूँ। तो आपकी स्कूल में एक रूम मैं कंस्ट्रक्ट करवाऊंगा, मैं बांध के दूंगा एक रूम, और यस वो स्कूल उसके लिए जो भी पैसा लगेगा मैं डोनेशन दूंगा। आयुष के लिए, आयुष से 5 लाख का डोनेशन आ गया, ओके, 5 लाख मेरे चैरिटेबल ट्रस्ट को आ गया। अब as a act of philanthropy, as a act of gratitude, मैंने वो रूम जो है आयुष के नाम की नेम प्लेट लगाई कि इनके सौजन्य से ओके ये रूम बनी है जिसका नाम आयुष का लगाया।
अब सवाल यह है कि जो मुझे वॉलंटरी डोनेशन मिला, सुनना, पैसा मिला, और जिसको पैसा मिलता है ओके वो सप्लायर होता है, पैसा मिला पांच लाख रुपए, कंसीडरेशन इज देयर, लेकिन क्या इसके अगेंस्ट में आयुष को, आई रिपीट, इसके अगेंस्ट में आयुष को कुछ सप्लाई करने की जिम्मेदारी मेरे पे थी? क्या ये कॉन्ट्रैक्ट कंसिडरेशन फॉर सप्लाई था specially for Ayush, specially for Ayush कि भाई मेरे पे कुछ ऑब्लिगेशन था क्या? ओके, क्वाड प्रो को था क्या कि भाई मुझे समथिंग अगेंस्ट समथिंग करना पड़ेगा, या उसने दे दिया, उसने दे दिया, मैंने बांध के दे दिया, ओके मैंने उसने दिया जनरल एक्टिविटी के लिए, मैंने किया, वो नहीं भी देता तो भी मैं रूम बांधता, कोई मेरे पे ऑब्लिगेशन नहीं था। हाँ उसका नाम लिखना, हाँ नाम लिखना क्या एडवर्टाइजमेंट था या एक्ट ऑफ फिलोंथ्रोपी थी, एक्ट ऑफ ग्रेटिट्यूड था? ओके, नाम लिखना मतलब मैंने उसको कोई बेनिफिट दिया ऐसा है क्या? तो सीबीआईसी ने ये क्लैरिफाई किया। पहले सीबीआईसी का क्लैरिफिकेशन समझ लो। सीबीआईसी ने कहा, ओके पढ़ लेते, एक एक लाइन पढ़ लेते सीबीआईसी क्या कहना चाहता है। Donation to charitable organisation are considered a consideration only, वो सिर्फ कंसिडरेशन माना जाएगा when there is an obligation quid pro quo for recipient to provide a service in return. जो भी चैरिटेबल ट्रस्ट को डोनेशन मिलेगा वो कंसिडरेशन माना जाएगा, कंसिडरेशन माना जाएगा जब उसके अगेंस्ट में कुछ मुझे ऑब्लिगेटरी करना पड़ेगा। भाई उसने पांच लाख रुपए दे दिए डोनेशन, मैंने एक रूम बांध दी, पर मुझे ऑब्लिगेटरी कुछ करना नहीं था उसके अगेंस्ट में कि ये करके ही देना है। उसने जनरल डोनेशन दिया, वॉलंटरी डोनेशन दिया, okay, for recipient to provide a service in return, recipient of donation, institution like religious organization, charitable group, schools, hospital, orphanage, old age home often receive financial help or support in the form of donation or gift. Gratitude and expression. Recipient institution often acknowledge donors by placing nameplates or similar acknowledgement on their premises as a gesture of gratitude or public recognition for philanthropic act. दया भाव के एक्ट से, ओके, वो यहाँ पे फिलैंथ्रोपिक एक्ट के ऐप से यहाँ पे सिर्फ नेम प्लेट लगाएगी। No supply of service. When donor name are display in a manner that, very important, okay, highlight करना, when donor name are display in a manner that it just express the gratitude and recognition without promoting the donor's business. हाँ, उसमें डोनर्स बिजनेस को प्रमोट नहीं किया जा रहा है। It doesn't constitutes a supply of service and there is no GST liability. Okay, उसके अगेंस्ट में कोई जीएसटी लायबिलिटी नहीं आएगी। थोड़ा इस पॉइंट को समझ लो। मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर आपने किसी से वॉलंटरी डोनेशन लिया, आपने किसी से वॉलंटरी डोनेशन लिया और वो वॉलंटरी डोनेशन के अगेंस्ट में आपका सप्लाई करने का कोई ऑब्लिगेशन नहीं है, तो कॉन्ट्रेक्चुअल रेसिप्रोसिटी नहीं है, क्वाड्रोपोक नहीं है, ओके, कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन नहीं है, ओके, पैसा आ रहा है but there is no obligation of supply, there is no okay obligation to do the anything, तो वो जस्ट कंसिडरेशन है, उसके अगेंस्ट में सप्लाई नहीं है।
वो जीएसटी में नहीं आएगा। अब सामने वाले का नेम प्लेट मैंने किस इंटेंशन से लिया, अगर मैं उसको प्रमोट करना चाहता हूं तो फिर मैंने उसको कुछ दिया, उसको कुछ दिया ऑब्लिगेशन में। लेकिन अगर मैं प्रमोट नहीं करना चाहता हूं, ओके, वो जस्ट एक्ट ऑफ फिलोंथ्रोपी है, तो उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा, उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। एग्जाम्पल, अभी जैसे बहुत सी बार क्या होता है कि फेस्टिवल होते हैं डांडिया, डांडिया में बहुत सी charitable institution programme event run करती है, तो वो कहती है कि मेरे पास आती है कि आप वॉलंटरी डोनेशन करो, ओके, हम आपका नाम प्रमोट करेंगे, vsmart academy, ओके, एलईडी पे चलाएंगे, जोरदार चलाएंगे, तीन चार बार अनाउंस करेंगे। मैंने कहा देखो मेरा नाम अगर प्रमोट करते हो, vsmart academy ये करते हो, तो मैं डोनेशन देता हूँ। अगर इस तरह के क्वाड्रो प्रो हो गए जिसमें ऑब्लिगेशन है कुछ करने का, तो ये डोनेशन टैक्सेबल है, ये गिफ्ट टैक्सेबल है। क्यों? क्योंकि इसमें सप्लाई फॉर कंसिडरेशन या कंसिडरेशन फॉर सप्लाई दोनों चीजें कॉज एंड इफेक्ट में है। ओके, तो है। पर अगर सिर्फ पैसा मिला पर कोई ऑब्लिगेशन नहीं है, कोई ऑब्लिगेशन नहीं है, तो वहां पे ओके कॉन्ट्रेक्चुअल रेसिप्रोसिटी मिसिंग है, क्वाड प्रो को नहीं है, तो वो केस में यहां पे समथिंग अगेंस्ट समथिंग नहीं है, तो वो सप्लाई नहीं माना जाएगा। इसलिए यहां पे ओके जैसे तो जस्ट नेम प्लेट लगाना मतलब ये सप्लाई नहीं है। दूसरा, ये प्रिंसिपल सिर्फ नेम चैरिटेबल ट्रस्ट के लिए नहीं, और ये तो वरदान है ये क्लैरिफिकेशन चैरिटेबल ट्रस्ट का, क्योंकि ये, ये क्लैरिफिकेशन से चैरिटेबल ट्रस्ट के कौन सी एक्टिविटी पे टैक्स आएगा और कौन सी नहीं आएगा, इस बहुत क्लियर हो गया। चैरिटेबल ट्रस्ट अगर डोनेशन लेती है ओके ऑब्लिगेशन में कि करना पड़ेगा तो जीएसटी देना पड़ता है, पर विदाउट ऑब्लिगेशन वॉलंटरी लेती है तो जीएसटी नहीं आता है, क्योंकि उसमें क्वाड्रो प्रो नहीं है, उसमें समथिंग अगेंस्ट नहीं है, उसमें सप्लाई फॉर कंसिडरेशन नहीं है। सेम फॉर इंड्यूसमेंट। एक सवाल पूछा गया, ओके आपके दिमाग में वो सवाल आ सकता है कि हाँ सर आप जो ये, अ, जीनी बुक देते हो, ओके जीनी बुक देते हो फ्री या एडवर्टाइजमेंट करते हो, ओके ये सवाल आपके दिमाग में एडवर्टाइज, आप, आप फ्री लेक्चर्स देते हो, पर उसमें तो सर आप ऐड के इंटेंशन से देते हो, वो इंटेंशन नहीं, क्या आप पे ऊपर ऑब्लिगेशन है क्या कि आपको ऐड करना ही है? ओके मैं जीनी बुक दूंगा पर आपको पचास स्टूडेंट लाना ही है, या मैं यहाँ पे आपको फ्री लेक्चर दूंगा पर आपको सौ स्टूडेंट लाना ही है। अगर आप ऑब्लिगेशन में काम कर रहे हो तो फिर ये फ्री सप्लाई नहीं है। ओके उससे क्या बेनिफिट मिल रहा है वो ठीक है, अलग है, पर ऑब्लिगेशन कुछ नहीं है आपके ऊपर, क्वाड प्रो प्रो नहीं है, फॉर समथिंग अगेंस्ट समथिंग नहीं है। ये समझा क्या? अगर ये समझा होगा तो क्लियरली बताओ। ओके तो आप पे कोई जिम्मेदारी नहीं है भाई। ओके आपको देखना है देखो, मैं ही देखना है देखो, और सच में वो एडवर्टाइजमेंट नहीं है, आपको सपोर्ट है एग्जाम तक का। ओके तो ऐसे केस में उसमें सप्लाई फॉर कंसिडरेशन नहीं है तो उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। ये समझा या नहीं समझा प्लीज बताओ। ओके तो ये सिर्फ कॉन्सेप्ट डोनेशन में कोई भी केस में आपको क्वाड प्रो, ओके यहाँ पे ये जो है quid pro quo, okay quid pro quo ये लगाना पड़ेगा, समथिंग अगेंस्ट समथिंग लगाना पड़ेगा, तो ही जीएसटी की लायबिलिटी आएगी। आई होप यू अंडरस्टूड। ये कंसेप्ट समझा है नहीं समझा?
तो ये, ये एग्जाम्पल लेते हैं। <laughs> ओके, तो हाँ, अगर कोई ये कह दे, हाँ ये हो सकता है, अगर ये कह दे कि अगर वन के लाइक्स आए, पर वो भी स्पेसिफिक नहीं है। अब लाइक कोई भी कर सकता है, वन के लाइक आए तो दूसरी वीडियो दूंगा, तो किसको जब-, जबरदस्ती थोड़ी नहीं लाइक किया, ओके तो नहीं है, वो कोई स्पेसिफिक वहाँ आइडेंटिफाई नहीं हो रहा है ना कि किसको लाइक की बात कर रहे हैं हम। ओके ओके, तो वर्ड प्रो को का मतलब something in return, something again something, something in return, meaning लिखना हो तो समथिंग इन रिटर्न, उसको कहते हैं क्विड प्रो को। मुझे भी प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा ये दिक्कत हो जाता है। चलिए ओके, ये था रिगार्डिंग टू एग्जाम्पल। हमने देखा Bhushan donated a black board to yoga Yoganist Sansthan, a charitable yoga institution. The Yoganist Sansthan printed underneath the black board so donated, good wishes from Mister Bhushan. ये सप्लाई फॉर कंसिडरेशन नहीं है। डन। चलिए, हाँ, artwork sent by artist to gallery for exhibition not a supply as no consideration flow from gallery to the artist. Okay, ये कॉन्सेप्ट समझ लो। आर्टिस्ट गैलरी रिलेशनशिप समझ लो, ये आर्टिस्ट है, उसने ओके कोई आर्ट डिजाइन बनाई, कोई स्टैचू बनाया और आर्ट गैलरी में भेजा, आर्ट गैलरी में भेजा, यहाँ एरो कहता ना आर्ट गैलरी में, उसकी डिज़ाइन वहाँ है। भाई साहब ये पूरा पिक्चर हमने बनाया, नॉट कॉपीड फ्रॉम एनीवेयर। मैं ऐसे पूरी स्टोरी बनाता था कि मुझे क्या चाहिए, और फिर देखो जो पिक्चर यहाँ बनाया, ऐसा कॉपी तो मिलना मुश्किल है, एक एक कैरेक्टर हमने बनाया, जो बनाया वही आपको आर्ट गैलरी में दिख रहा है, वही स्टैचू आपको यहाँ दिख रहा है। तो ये एग्जीबिशन है, एग्जीबिशन में दिखाया जा रहा है। ओके, तो लॉ क्या कहता है कि जब आप ये गुड्स को रिमूव करोगे, ओके, गुड्स को रिमूव करोगे फॉर एग्जीबिशन, और कौन, आर्टिस्ट, तो ये विदाउट कंसिडरेशन है। ये लिखो वहां पे विदाउट कंसिडरेशन है, और अगर ये विदाउट कंसिडरेशन है तो इसके ऊपर रिमूवल पे जीएसटी नहीं है, नो जीएसटी ऑन रिमूवल। क्यों? क्योंकि कंसिडरेशन ही नहीं है उसमें, क्योंकि वो तो वहां हमने भेजा एग्जीबिशन में। हाँ, अगर यहां सेल हुआ, इफ सोल्ड, यहां लिखो if sold in exhibition, if sold in exhibition then GST is payable, then GST is payable. वो केस में आपको जीएसटी आ जाएगा। ओके, वो तब आएगा जब सेल होगा, पर अगर हम एग्जीबिशन के लिए लेके जा रहे हैं तो वो केस में सप्लाई नहीं आएगा। तो artist provide their artwork to gallery or exhibition, but no consideration is exchanged between gallery and artist during this stage. The initial act of sending the art of gallery for exhibition does not constitute a supply. Very important. जब आप भेज रहे हो तब सप्लाई नहीं है। एक्चुअल सप्लाई कब होगा? Actual supply occurs when buyer chooses a specific artwork from gallery's exhibition. At that, at the time of this selection and sale, GST become applicable and must be paid. Okay, जब एक्चुअल वहां पे सेल होगा तब आपको जीएसटी देना पड़ेगा। ओके, ये समझाएगा। आर्ट गैलरी का समझा होगा तो गैलरी का जी टाइप करें, मन में टाइप करें। चलो कुछ छोटी छोटी केसेस ले लेता हूँ जो सीबीआईसी ने time to time press release या सीबीआईसी ने क्लैरिफाई किया। Equipment and instruments sent to manufacturer factory for repairs and calibration within India on returnable basis. It is not a supply as removal of goods without consideration, underline. It is sufficient to issue a challan for movement of goods without supply. समझ लो मैंने कैमरा खरीदा, बिजनेस के लिए खरीदा, vsmart academy में कैमरा आ गया और वो कैमरा आने के बाद पता चला उसमें कोई टेक्निकल प्रॉब्लम है। उसमें टेक्निकल प्रॉब्लम जब ओके जब पता चले तो मैंने वो कैमरा रिमूव किया वी स्मार्ट के ऑफिस से फॉर रिपेयर। तो मैं अगर कोई इक्विपमेंट इंस्ट्रूमेंट रिमूव कर रहा हूँ फॉर रिपेयर, क्योंकि मैं वारंटी पीरियड में हूँ और रिपेयर के लिए हाँ रिमूव कर रहा हूँ ऑन रिटर्नेबल बेसिस कि भाई मैं रिपेयर करके वापस करो। तो अगर कोई भी फैक्ट्री मशीन रिमूव कर रही है, गुड्स रिमूव कर रहा है for repairs of equipments and instrument during warranty period, जो बाद में रिटर्न आएगा उसमें कंसिडरेशन क्या है भाई, मैंने रिपेयर के लिए आपको गुड्स दिया वापस आएगा, तो that is removal of goods, supply of goods without consideration. Okay, क्योंकि वो रिपेयर के लिए जा रहा है वापस आ रहा है, तो उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। ओके, जीएसटी नहीं आएगा। दूसरा, spare parts freely supplied to replace during warranty period. जैसा during warranty manufacturer free spare देता है, पार्ट स्पेयर देता है। जैसे आपने अगर ओके कोई बाइक खरीदी तो ड्यूरिंग वारंटी पीरियड पिस्टन खराब हो गया तो कंपनी पिस्टन भेजती है। ड्यूरिंग वारंटी पीरियड कोई पार्ट खराब हो गया तो कंपनी फ्री भेजती है। तो कंपनी जो भी फ्री सप्लाई करती है वारंटी पीरियड में उसके ऊपर जीएसटी नहीं आता है क्योंकि वो विदाउट कंसिडरेशन है। ओके, सारे सारे सिचुएशन इंपॉर्टेंट है, प्रॉब्लम में पूछे जाते हैं सारे, ये टेबल ही इंपॉर्टेंट है कि ड्यूरिंग वारंटी पीरियड अगर ओके कोई कंपनी ने कंपोनेंट्स फ्री दिया कस्टमर को तो उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। Free food supplied in anna kshetra run by religious institution, जैसे Shirdi Sai Baba trust food free दिया जा रहा है, उस पर ऊपर जीएसटी नहीं आता है, not chargeable to GST. Sale of prasadam by religious place, हाँ ये इंपॉर्टेंट है। रिलीजियस प्लेस पे जो प्रसादम दिए जाते हैं, जैसे बालाजी के लड्डू सेल किए जाते हैं, पर इवन दो वो सेल होगा, कंसिडरेशन होगा, but not in the course of business, वो बिजनेस नहीं माना जाता है, बिजनेस नहीं माना जाता है। ये नेक्स्ट डेफिनेशन बिजनेस में देखेंगे। ओके, पर उस पर भी जीएसटी नहीं आता है क्योंकि रिलीजियस ट्रस्ट जो लड्डू दे रही है, प्रसादम दे रही है, okay for some amount, it is even though consideration is there but not in the course of business. या free distribution of goods by charitable institution, okay again consideration नहीं है, उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। तो इस तरह से कंसिडरेशन इस डेफिनेशन को हमने तोड़ तोड़ के फाड़ दिया और हर एंगल से डिस्कस कर लिया कि कंसिडरेशन क्या होता है और सप्लाई फॉर कंसिडरेशन का क्या इंपॉर्टेंस है। ये डिस्कशन हमने यहाँ पे कंप्लीट किया।
चलिए दोस्तों, तो आज का सेशन यहीं रोकते हैं। घर पे ज़रूर पढ़ना, घर पे ज़रूर पढ़ना, तो आपकी अंडरस्टैंडिंग लेवल सुपर सुपर हो जाएगी और कॉन्फिडेंस भी सुपर बूस्ट हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए यहाँ आज रुकते हैं। आ, आगे का डिस्कशन हम नेक्स्ट सेशन में कंटिन्यू करेंगे। Then all the best, good day, good night, and आज का दिन आपका सबसे अच्छा दिन रहे। Thank you so much.